Disclaimer, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लें।
हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel AK movie fact पर। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अगर आप लोगों ने राम सेतु फिल्म को अभी तक नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी फिल्म के ऊपर बात करने वाले हैं और दोस्तों इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि इस फिल्म की कहानी कैसी है। तो दोस्तों चलिए इस मूवीज़ को देखने से पहले आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं इस मूवी से जुड़े कुछ रोमांटिक फैक्ट के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों फिल्म को बनाने में कितना रुपया खर्च हुआ था और इस मूवीज़ ने बॉक्स ऑफिस पर कितनी कमाई किया था और इसी के साथ दोस्तों राम सेतु फिल्म हिट हुआ था या फिर फ्लॉप हुआ था, इसकी भी पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर हम आपको देने वाले हैं, जो कि दोस्तों आज का ये हमारा वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी बातों को शेयर करेंगे जो आप इससे पहले नहीं जानते थे। जैसा कि दोस्तों फिल्म में जो दिखाया गया है वो कहानी रियल है या फिर झूठी है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और इसी के साथ दोस्तों जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब भी दोस्तों दर्शकों में एक अलग ही किस्म का क्रेज देखने को मिला था और लेकिन साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के ऊपर भी बवाल मचा था, क्योंकि इस फिल्म की कहानी कहीं ना कहीं दोस्तों हिंदू धर्म से रिलेटिव थी, इसके वजह से फिल्म के ऊपर चर्चा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के अंदर बताई गई कहानी के ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा सवाल उठाया गया था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हुई थी फिल्म के अंदर जिसको लेकर akshay kumar के ऊपर भी बवाल खड़ा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के हीरो akshay kumar के स्टारडम पर भी सवाल किया गया, क्या वो सिर्फ इसी तरह का फिल्में लेकर आते रहेंगे। इससे पहले दोस्तों ओ माई गॉड फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी, जिसमें akshay kumar ने हिंदू धर्म के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा नकेल कसी थी। और साथ ही साथ दोस्तों अब 2022 के अंदर ये फिल्म रिलीज हुई थी राम सेतु, जिसमें इन्होंने भगवान राम के ऊपर बताई गई कहानी को इन्होंने दोहराया। फिल्म के अंदर जो घटनाएं थी उसके बारे में कुछ न कुछ तो बात कही है, जिसको लेकर बवाल छिड़ा था। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों का खुलासा करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी किए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel AK movie fact को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से चला जाए। तो चलिए दोस्तों अब हम ऐसे विस्तार में बात कर लेते हैं राम सेतु फिल्म के बारे में। दोस्तों बात करें इस फिल्म के रिलीज डेट के बारे में तो इस फिल्म को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया। वहीं पे दोस्तों फिल्म के रनिंग टाइम के बारे में हम बात करें तो इस फिल्म का टाइमिंग जो है एक सौ 43 मिनट की रखी गई थी। वहीं दोस्तों फिल्म की बजट के ऊपर बात की जाए तो इस पूरी फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च हुआ था। और इसी के साथ बात करें फिल्म की बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट के बारे में तो दोस्तों इस मूवीज़ ने ओवरऑल बानवे करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इस मूवीज़ ने तकरीबन 20 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान किया। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस के ऊपर। और वहीं दोस्तों फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म को प्राइम वीडियो में रखा गया है। वहीं पे दोस्तों केबअप गुड फिल्म द्वारा फिल्म को बनाया गया। साथ ही साथ दोस्तों लाइका प्रोडक्शन और फिर जो है एम्बेडेसिया एंटरटेनमेंट और फिर महावीर जैन फिल्म द्वारा इस मूवीज़ को बनाया गया। वहीं दोस्तों फिल्म के अधिकार भी आपको जी स्टूडियो पर देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फिल्म आपको प्राइम वीडियो में और जी स्टूडियो पर भी देखने को ये मूवी मिल जाती है। फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर akshay kumar, Jacqueline Fernandez, उनके अलावा नुसरत भरूचा और फिर जो है सत्यदेव ने फिल्म में अभिनय किया। बात करें फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो अभिषेक शर्मा जी ने फिल्म को डायरेक्ट किया है। वहीं दोस्तों कहानी लेखक के बारे में हम बात करें तो अभिषेक शर्मा जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया। उनके साथ ही अभिषेक शर्मा और फिर जो है चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया है, जो कि दोस्तों कहानी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी रिलीज होने के बाद। वहीं दोस्तों फिल्म की घोषणा के ऊपर बात करें तो इस फिल्म की घोषणा नवंबर के महीने 2020 में फिल्म के बारे में बताया गया था। वहीं दोस्तों जिसकी प्रमुख फोटोग्राफी 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई थी। साथ ही कोविड 19 महामारी के बीच उत्पादन को असफलताओं और फिर जो है देरी का सामना करना पड़ा। इसकी वजह से फिल्मांकन अक्टूबर 2021 में फिर से शुरू हुआ और जनवरी 2022 में ऊटी, गुजरात, दमन और दीव, मालदीव और फिर मुंबई के पास इस फिल्म को शूट किया गया। इसी के साथ दोस्तों राम सेतु को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान नाटकीय रूप से फिल्म को रिलीज किया गया था और इससे आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पे तिरानवे करोड़ की कमाई की, लेकिन ये फिल्म अपने 110 करोड़ के बजट की भरपाई करने में इस मूवीज ने विफलता दिखाई है। वहीं दोस्तों फिल्म के ढलान के ऊपर बात करें, फिल्म की उत्पादन प्रोडक्शन के ऊपर बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के लिए सबसे पहले द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की तरफ से दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के निर्देशक अभिषेक शर्मा जी 2007 से एक प्लॉट एक प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे थे। जब दोस्तों उन्हें राम सेतु से जुड़े एक अदालती मामले के बारे में पता चला, तब जाकर ये फिल्म akshay kumar की मां अरुणा भाटिया और फिर विक्रम मल्होत्रा द्वारा akshay kumar की केप अप गुड फिल्म द्वारा, उसी के साथ दोस्तों एम्बदेसिया एंटरटेनमेंट द्वारा लाइका प्रोडक्शंस और फिर जो है अमेजन प्राइम वीडियो की प्रोडक्शन कंपनियों के तहत सह निर्मित इस फिल्म को किया गया है।
जो कि दोस्तों ये भारत में अमेज़न का पहला बॉलीवुड प्रोडक्शन है बताया गया। वहीं अरुणा भाटिया का सितंबर 2021 में निधन हो गया था। इसके वजह से चंद्र प्रकाश द्विवेदी को रचनात्मक निर्माता के रूप में साइन किया गया था। akshay kumar ने फिल्म को अतीत, वर्तमान और फिर जो है भविष्य की पीढ़ियों के बीच एक पुल के रूप में वर्णित किया, जो कि अम्बुदतिया एंटरटेनमेंट के सीईओ सह निर्माता विक्रम मल्होत्रा ने फिल्म को तथ्यों, विज्ञान और ऐतिहासिक जो है विरासत पर बनी कहानी के बारे में बताया। जो कि आपको बता दें फिल्म टीम ने dating the era of Lord Ram 2004 और फिर जो पुस्तक के साथ साथ जो है फिल्म का पूरा तत्व और अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञों से परामर्श लिया था फिल्म को बनाने में। ये सब कुछ सेट होने के बाद मार्च 2021 की शुरुआत में मीडिया रिपोर्ट ने पुष्टि किया था कि जैकलिन फर्नांडिस और नुसरत भरूचा को akshay kumar के साथ इस फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया है। जून के महीने 2021 में सत्यदेव कंचना ने खुलासा किया था कि ये हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म का हिस्सा होने के लिए तैयार है, जो कि फिल्म की आधिकारिक घोषणा 14 नवंबर 2020 को दिवाली के मौके पर की गई थी और सितंबर 2020 की पिछली रिपोर्ट में सुझाव दिया गया था कि फिल्म की शूटिंग अयोध्या और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों के औसत बुद्ध नागर जिले में किया जाएगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म के लिए प्रस्तावित फिल्म सिटी में होगी बताया गया, जो कि 18 मार्च 2021 को अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर में टीम द्वारा पूजा समारोह के बाद मुहूर्त शॉट आयोजित किया गया था। लेकिन दोस्तों वहां पर लोगों की एक बड़ी जो है अनियंत्रित भीड़ के कारण मुख्य अभिनेताओं द्वारा अयोध्या में राम की पैड़ी घाट की एक योजनाबद्ध यात्रा रद्द कर दी गई थी। उसी वक्त दोस्तों कोविड नाइन्टीन का भी चर्चा चल रहा था। प्रिंसिपल फोटोग्राफी के वक्त 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई, जो कि मध्य द्वीप पर एक विशाल सेट का निर्माण किया जा चुका था, जहां पे शूटिंग 5 अप्रैल को शुरू होने वाली थी। हालांकि दोस्तों 4 अप्रैल को कोविड नाइन्टीन के लिए सकारात्मक परीक्षण किया गया था और दोस्तों एक दिन बाद 5 अप्रैल को फिल्मांकन दल के 45 सदस्यों ने सकारात्मक परीक्षण किया, जिसके कारण फिल्मांकन अनिश्चित काल के लिए रोक दिया गया, जिसकी वजह से सह निर्माता मल्होत्रा ने रिपोर्टों का खंडन किया। वहीं पे रिपोर्टरों का दावा किया गया था कि वो बिल्कुल गलत है इस चीज़ में और तथ्यों को पूरी तरह से गलत तरीकों से पेश किया गया है। और कहा गया था कि एक वहीं पे कहा गया था कि एक ऑफ लोकेशंस पर जो है परीक्षण स्थल पर सकारात्मक परीक्षण करने वाले 25 लोगों को हटा दिया गया था, जो कि लोग फिल्मांकन दल का हिस्सा बनने के योग्य थे। इसी के साथ दोस्तों उसी समय जो है महाराष्ट्र सरकार ने कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर के प्रसार को रोकने के लिए तालाबंदी लगा दी थी और इसके साथ ही कई करोड़ सदस्यों के सकारात्मक जो है परीक्षण के कारण फिल्म निर्माताओं को मुंबई शेड्यूल रद्द करना पड़ा था और मालदीव पर सेट को ध्वस्त भी कर दिया गया था। इसके बाद ही akshay kumar अपनी अन्य फिल्मों पर काम करने चले गए, जिनमें बता दें रक्षाबंधन फिल्म शामिल थी, कठपुतली फिल्म शामिल थी, जिसका लंदन में दो महीनों का लंबा शेड्यूल रखा गया था, जो कि राम सेतु की शूटिंग पर लौटने से पहले अक्टूबर में इन दोनों फिल्मों को इन्होंने निपटा दिया था, शूटिंग करके ख़त्म कर दिया था। उसके बाद विस्तार से काम करने के लिए राम सेतु फिल्म के ऊपर वापस चले आए, जो कि दोस्तों पहले की रिपोर्ट में संकेत दिया गया था कि फिल्मांकन सितंबर 2021 में फिर से शुरू होगा। हालांकि ये केवल अक्टूबर 2021 के मध्य में ऊटी में एक शेड्यूल के साथ शुरू हुआ। प्रमुख पानी के नीचे के एक्शन से दृश्य, साथ ही साथ समुद्री शूटिंग और चर्मोदकर्ष की शूटिंग जो है श्रीलंका में की जानी थी, जो कि श्रीलंका में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ये संभव नहीं था, जिससे फिल्मांकन टीम के लिए यहाँ पे संगरोध प्रतिबंधों के तहत यात्रा करना मुश्किल हो गया, जो कि फिल्म निर्माताओं ने केरल और गुजरात में यहाँ पे वैकल्पिक स्थान की तलाश की। केरल में कोविड के बढ़ते मामलों के कारण इसका चयन नहीं किया गया वहाँ पर, और अंत में शूटिंग के लिए दमन और दीव को चुना गया था, जो कि कुछ दृश्य मुंबई में भी फिल्माए गए और दृश्य पूरे किए गए वहीं पर। 5 दिसंबर तक जो है दीव में शूटिंग पूरी हो चुकी थी, जो 31 जनवरी 2022 को कुमार ने शूटिंग पूरी की और वहीं पे पानी के नीचे के दृश्यों के लिए एक वास्तविक जो है यहाँ पे 100 शूट का उपयोग करने की योजना बनाई गई थी। हालांकि इसे पहनने और इसमें जो है शूटिंग करने की चुनौतियों के कारण टीम ने एक प्रतिकृत का विकल्प चुना और आपको बता दें 150 करोड़ से लेकर यूएस में कन्वर्ट करते हैं तो 19 मिलियन की लागत से बनाई गई थी। वहीं फिल्म का बजट 85 करोड़ बताया गया था पहले। अब इन सब चीज़ों के बाद अप्रैल 2022 के एंडिंग में फिल्म निर्माता ने akshay kumar के साथ उनके अलावा सत्यदेव और फिर जो है फर्नांडिस को दर्शाते हुए एक पोस्टर जारी किया, जो कि पोस्टर जो कि वायरल हो गया था। जल्दी सोशल मीडिया पर मीम्स के रूप में साइबर ट्रोलिंग का शिकार हो गया। वही क्योंकि दोस्तों akshay kumar एक जलती हुई जो है मसाल पकड़े हुए दिखाई दे रहे थे इस पोस्टर में, जबकि जैकलिन फर्नांडिस एक शक्तिशाली टॉर्च की रोशनी पकड़े हुए दिखाई दे रही थी। इसी के साथ आपको बता दें अक्टूबर में फिल्म निर्माता ने एक मोबाइल गेम जारी किया, जिसमें फिल्म के मुख्य पात्र डॉक्टर आर्यन और फिर जो है कुल श्रेष्ठ शंड्रा इसमें शामिल हुए। दोस्तों जून 2022 में ऐसी रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें जो है दावा किया गया था कि राम सेतु नाटकीय रिलीज के बजाय जो है ओटीटी रिलीज होगी ये फिल्म। कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि ये akshay kumar की पिछली फिल्मों सम्राट पृथ्वीराज 2022 और फिर जो है बच्चन पांडे फिल्म 2022 के खराब जो है प्रदर्शन के कारण था। वहीं फिल्म निर्माताओं ने इन खबरों को अप्रामाणिक बताते हुए स्पष्ट किया था कि फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी और ये फिल्म 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान रिलीज होगी, ये भी बताया गया था। अब दोस्तों फिल्म की कहानी के ऊपर बहुत सारी बातें भी छिड़ी हुई थी। बात करें फिल्म के रिस्पॉन्स के बारे में, रिव्यू रेटिंग के बारे में, तो राम सेतु फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली थी, क्योंकि दोस्तों समीक्षा एग्रीगेटर रोटन टमाटोज पर फिल्म को 10 समीक्षकों के आधार पर 20 की अनुमोद रेटिंग इस फिल्म को मिला हुआ है, जो कि द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को 5 में से सिर्फ 1.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है फिल्म के बारे में कि ये फिल्म एक पैदल यात्रियों का अनुभव कहा जा सकता है जो कि केवल अपना संदेश घर घर पहुंचाने में रुचि रखती है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से बताया गया है। इसी के साथ दोस्तों फर्स्ट पोस्ट की तरफ से अन्ना एम एम वेटी कैट ने इस फिल्म को रिव्यू किया। इन्होंने हिंदुत्व परियोजना के बारे में फिल्म के बारे में कहा, ये देखते हुए कि निर्देशक ने akshay kumar के चरित्र को एक गैर वानित्व नास्तिक से सोशल मीडिया जो है प्रचार में बदलने के लिए इस स्क्रिप्ट ने कोई भी विश्वसनीय प्रगति नहीं छोड़ी है और ये करके जो है तथ्य और कल्पना के बीच के अंतर को स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया। फिर उन्होंने कमज़ोर कहानी शो किया और फिर स्पष्ट रूप से इच्छुक जो है बाहुबली की आलोचना की, जो कि फिल्म का दृश्य प्रभाव और कलाकारों के प्रदर्शन से देखने लायक है बताया। लेकिन सत्यदेव की प्रशंसा भी की, जहाँ पे वेटी कैट ने यह भी लिखा है कि ये जो है संभावित जो है विस्फोटक सामग्री से निपटने वाली फिल्म के लिए आश्चर्यजनक रूप से जो है सपाट बैठता है। इसी तरह नम्रता जोशी ने स्क्रीन इंटरनेशनल के लिए समीक्षा करते हुए लिखा, फिल्म के कथानक में कमी है, कल्पना और फिर जो है मौलिकता और फिर रोमांस के बिना एक्शन दृश्य दिखाया गया है। उन्होंने कहा कि फिल्म में हिंदू वर्चस्व को चित्रित किया गया है ज़्यादातर, बल्कि कहानी में छिपाया हुआ इन चीज़ों को और फिर जो है समांतर में हिंदू और फिर जो है पीड़ित है, इसको देखकर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि राम सेतु दक्षिणपंथी बॉलीवुड में एक और जो है प्रचार फिल्म है। इसमें akshay kumar जो है फिल्म के अंदर ध्वजवाहक के रूप में काम करते हुए दिखाई दिए हैं और फिल्म जो है अप्रभावी रही है, ये रिपोर्ट में इनके अपने रिस्पॉन्स में बताया गया है। इस रिव्यू के बाद फर्स्ट पोस्ट में सुभाष के झा ने इस फिल्म के बारे में लिखा है कि ये फिल्म हिंदुत्व विचारधारा पर आधारित है और बाद में जो है खुद को यहाँ पे पौराणिक कथाओं में ढाल लेती है। उन्होंने कहा कि ये फिल्म हिंदुत्व समर्थक किसी भी फिल्म का जो है मजाक उड़ाने और उसे कमज़ोर करने के कमज़ोर करने के यहाँ पे वामपंथियों के बड़े जो है प्रयासों का हिस्सा है। और उन्होंने कहा कि फिल्म को सत्ता समर्थक जो है प्रचार के रूप में समझाना निराधार है। उन्होंने सत्यदेव को छोड़कर बाकी सभी कलाकारों का प्रदर्शन निराश उनको लगा। उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म इंडिया जोन्स जैसे जो है साहसिक कार्य के बजाय जो है यहाँ पे आस्था बनाम अंधविश्वास की बहस पर ध्यान देने के लिए केंद्रित करने के लिए रखी गई थी। अब इस तरह यहाँ पे एनडीटीवी के तरफ से दोस्तों समीक्षा करते हुए सेबल चटर्जी ने इस फिल्म को 5 में से 1.5 स्टार रेटिंग दी और इन्होंने अपने रेटिंग के बारे में क्या लिखा है चलिए बात करते हैं। इन्होंने लिखा है कि फिल्म भारतीय इतिहास के बारे में ऐसे सिद्धांत प्रस्तुत करती है जो ऐतिहासिक और फिर जो है पौराणिक कथाओं में और कल्पना के बीच की जो है रेखाओं को धुंधला करते हुए वैज्ञानिक और फिर जो है विद्वानों के अध्ययन से सहमत नहीं है। उन्होंने लिखा है कि फिल्म खराब ढंग से लिखी गई है, जो कि घटिया तरीके से इस फिल्म को बनाया गया है और ख़राब अभिनय भी इस मूवीज़ में किया गया है, जो कि आपको बता दें आदिम दृश्य प्रभाव के साथ एक अनभिज्ञ दल को प्रस्तुत किया गया है और अंत तक राम के अविश्वासों को दंडित करने के लिए एक संदेश प्रस्तुत करती है ये फिल्म। इसी तरह बता दें दी प्रिंट के लिए समीक्षा करते हुए टीना दास ने इस फिल्म को 5 में से 2.5 स्टार रेटिंग इन्होंने इस मूवीज़ को दिया है। और दोस्तों इन्होंने लिखा है कि फिल्म दर्शकों को ये समझाने की कोशिश करती है कि हिंदू धर्म और सामान्य रूप से धर्म उन्हें मुक्ति दिला सकती है। उन्होंने इंडिया जोन्स की तरफ से और फिर नेशनल जो है ट्रेंजर के नायकों की नकल करने की पूरी कोशिश के बावजूद akshay kumar के प्रदर्शन को असंबद्ध बताया गया। उन्होंने लिखा है कि फिल्म में ऐतिहासिक और मिथन के साथ साथ जो हिंदुत्व विचारधाराओं को भी शामिल किया गया है और इसी तरह दृश्य प्रभाव और सीजीआई एनिमेशन को दोषपूर्ण बताया गया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई इन बारीकियों को नज़रअंदाज करने में कामयाब हो जाए तो फिल्म रोमांचकारी होगी, जो कि स्क्रॉल इन में नंदिनी रामनाथ ने राम सेतु की आलोचना करते हुए इसे दृश्य प्रभाव के साथ जो है व्हाट्सअप फॉरवर्ड बताया। उन्होंने लिखा है कि उस कथा में तर्क या फिर जो है बुनियादी सामान्य ज्ञान के लिए कोई भी गुंजाइश नहीं है, जो इस बात पर जोर देती है कि धार्मिक विश्वास को यहीं पे धर्मनिरपेक्ष ज्ञान से ऊपर खा जाना चाहिए। उन्होंने कथानक और कलाकारों के प्रदर्शन में भी कमी पाई और फिर बताया है द हिंदू के तरफ से अनुज कुमार ने कि ये कहते हुए फिल्म की आलोचना की कि ये एक जो है सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार के सांस्कृतिक और फिर घोषणा पत्र के समान लगता है इस मूवीज़ की कहानी। उन्होंने फिल्म की तुलना करते हुए विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित की गई द कश्मीर फाइल फिल्म 2022 से की, जहां दोनों फिल्मों में हिंदू समाज के भीतर उदार और फिर धर्मनिरपेक्ष मूल्यों को एक खतरे के रूप में दर्शाया गया है, जिससे दोस्तों निपटने की ज़रूरत है। दोनों फिल्में बहुसंख्याओं के उत्पीड़न के दृष्टिकोण को और दृष्टिकोण से लिखी गई थी और हिंदुओं को यहाँ पे उपदेश भी दिया गया है फिल्म के माध्यम से। इसी तरह दोस्तों अभिमन्यु माथुर जी ने हिंदुस्तान टाइम्स के लिए समीक्षा करते हुए पाया कि फिल्म मज़ेदार और रोमांचक है।
उन्होंने इस फिल्म की कहानी को रोमांचकारी बताया है। उन्होंने लिखा है कि पानी के अंदर का फिल्मांकन बीबीसी की तरफ से प्रकृति और फिर जो है वितरित चित्र की तरफ से द ब्लू प्लेनेट की याद दिलाती है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि पूरी कास्ट का उद्देश्य कथानक में शामिल हुआ दिखाई देता है। शामिल हुआ और फिर जो है शामिल हुए बिना केवल जो है akshay kumar के चरित्र का साथ देना पर यहाँ पे प्रतीत होता है कि हालांकि उन्होंने परवेश कारण और फिर जो है सत्यदेव की प्रशंसा की, जो कि उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म ने akshay kumar को उनकी हालिया फिल्मों की तुलना में अलग प्रदर्शन करने का मौका दिया है इस फिल्म में। इसी तरह जिसने मोशन पिक्चर्स के रूप में छिपी हुई सार्वजनिक सेवा घोषणाओं के रूप में आलोचना की थी, उन्होंने इस वर्ष की हिंदी फिल्मों में बैकग्राउंड स्कोर को सर्वश्रेष्ठ पाया, लेकिन दृश्य प्रभाव और फिर कंप्यूटर जो है ग्राफिक्स को संदिग्ध पाया। उनका मानना था कि जब कोई जो है मेलोड्रामा को नज़रअंदाज करने में कामयाब होता है तो फिल्म मज़ेदार हो जाएगी। इंडिया टुडे के नया रीता मुखर्जी ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु बेहद कमज़ोर लगता है देखने में, साथ ही साथ इसमें बहुत कम या फिर कोई जो है सिनेमाई अपील नहीं की गई है। अंत में ये ना तो मज़ेदार है और न ही गंभीर है। जो कि जूम की तरफ से संजीता झुंझुनवाला ने फिल्म को थ्री स्टार रेटिंग देते हुए कहा, फिल्म एक ऐसे आधार पर आधारित है जो कि दिलचस्प है, लेकिन बीच-बीच में एक खिंचाव जैसा महसूस होता है और साथ ही बहुत महत्वाकांक्षी भी लगता है। बॉलीवुड की तरफ से हंगामा की तरफ से लिखते हुए फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया गया और इसके दिलचस्प होने और फिर जो है क्लाइमेक्स को अच्छी तरह से जो है निष्पादित करने की प्रशंसा की, लेकिन कथानक और वीएफएक्स की आलोचना भी किया गया है फिल्म के अंदर। और दोस्तों फिल्म फेयर के देवेश शर्मा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, फिल्म akshay kumar के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आई। उन्होंने एक गीकी जो है एक आदमी को एकेडमिक बनने की पूरी कोशिश की है और अपनी जो है भूमिका को बहुत कम निभाया है। द क्वीन की तरफ से जो है प्रत्यक्ष मिश्रा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, राम सेतु मुख्य रूप से स्क्रिप्ट और उसके उपचार की जो है फिल्म के अंदर घटियाता के कारण जो है निराश किया गया है। पिंक विला के हिमेश मांकड़ ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु एक बुरी फिल्म नहीं है, लेकिन ये अच्छी भी नहीं है। ये कहीं ना कहीं बीच की फिल्म है जो कि विषय के कुछ लोग होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि फिल्म के निर्देशक ने प्राकृतिक जो है शक्तियों के विरोध में विरोध को भी एक जो है यहाँ पे एकाकृत करके अपनी जो है दृष्टि को व्यापक बना दिया था।
और केवल जो है मानवीय जो है बुराइयों तक ही सीमित रखा गया। टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से रेणुका व्यवहार ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग इन्होंने भी दिया और लिखा है, कुछ अच्छे पीछा करने वाले दृश्यों को छोड़कर राम सेतु फिल्म में कोई भी जो है चिंगारी नहीं है और ये बहुत अधिक उपदेशात्मक है, जो कि न्यूज़ अठारह की तरफ से जो है निषाद थाइवल लिप ने फिल्म को फाइव में से जीरो पॉइंट फाइव स्टार दी और लिखा है कि फिल्म की आलोचना करते हुए लिखा गया है कि फिल्म की कथानक रेखा वीएफएक्स और कहानी कहने की क्षमता को जरूर दिखाता है। दोस्तों दर्शकों के बीच में दर्शकों के बीच जो है मौखिक प्रचार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका और दर्शकों की संख्या कम हो गई इस तरह, और इस प्रकार बॉक्स ऑफिस संग्रह कम हो गया फिल्म का, जो कि भारतीय भारतीय राजनेता जो है सुब्रमण्यम स्वामी ने अगस्त 2022 में कहा था कि उन्होंने सत्या सभरवाल सत्य सभरवाल पर एज यहाँ पे एडवोकेट के माध्यम से सिनेमा अभिनेता akshay kumar पर जो है यहाँ पे भाटिया और उनके एट अन्य लोगों को राम सेतु गाथा को विकृत करने के लिए कानूनी नोटिस भी जारी किया था। इस तरह से मध्य प्रदेश के गृह मंत्री जो है नरोत्तम मिश्रा जी ने फिल्म की प्रशंसा करते हुए कहा कि ये फिल्म राम सेतु पुल के बारे में सच्चाई बताएगी और कहा कि ये मानव निर्मित है और रामायण काल के दौरान जो है बनाया गया था। इसी तरह दोस्तों दिवाली के आसपास जो है छुट्टियों पे और फिर जो है मौसम में रिलीज होने का कोई भी कारण व्यापार विश्लेषकों की बॉक्स ऑफिस पर अच्छी जो है शुरुआत की उम्मीद के साथ जो है राम सेतु फिर जो है सिनेमाघरों में रिलीज हुई। वहीं इस फिल्म ने अजय देवगन के साथ अभिनीत की गई thank you thank God movie के साथ जो है प्रतिस्पर्धा की, जो कि उस दिन रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस संग्रह में वो जो हिस्सेदारी हासिल करने में असफल सफल रही फिल्म ने। और अपने पहले प्रदर्शन के दौरान जो है फिल्म जो दिवाली के दिन और फिर जो है दिवाली के बाद रिलीज हुई थी, वहीं पे त्यौहारिक जो है सीजन की छुट्टियों का फ़ायदा इस मूवीज़ ने बहुत ही ज़्यादा उठाया था। हालांकि संग्रह जो है विश्लेषकों की उम्मीदों से कम रहा। फिल्म ने अपने जो है पहले दिन घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 15 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन किया, दूसरे दिन फिर 11 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन इस फिल्म ने किया। तो कहीं ना कहीं फिल्म का बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट भी ज़्यादा खास नहीं रहा और ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई है 2022 में। दोस्तों इस फिल्म की कथानक भी बहुत ही लंबी है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लंबी कहानी भी अब दर्शकों को बहुत ज़्यादा बोरिंग करने लग गया है। इस तरह की फिल्मों में ज़्यादा लंबी कहानी को लोग अब ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं। जैसा कि दोस्तों फिल्म में जो दिखाया गया है वो कहानी रियल है या फिर झूठी है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और इसी के साथ दोस्तों जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब भी दोस्तों दर्शकों में एक अलग ही किस्म का क्रेज़ देखने को मिला था। और लेकिन साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के ऊपर भी बवाल मचा था, क्योंकि इस फिल्म की कहानी कहीं ना कहीं दोस्तों हिंदू धर्म से रिलेटिव थी, इसके वजह से फिल्म के ऊपर चर्चा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के अंदर बताई गई कहानी के ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा सवाल उठाया गया था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हुई थी फिल्म के अंदर जिसको लेकर akshay kumar के ऊपर भी बवाल खड़ा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के हीरो akshay kumar के स्टारडम पर भी सवाल किया गया, क्या वो सिर्फ इसी तरह का फिल्में लेकर आते रहेंगे। इससे पहले दोस्तों ओ माय गॉड फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी, जिसमें akshay kumar ने हिंदू धर्म के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा नकेल कसी थी। और साथ ही साथ दोस्तों अब 2022 के अंदर ये फिल्म रिलीज हुई थी राम सेतु, जिसमें इन्होंने भगवान राम के ऊपर बताई गई कहानी को इन्होंने दोहराया। फिल्म के अंदर जो घटनाएं थी उसके बारे में कुछ न कुछ तो बात कही है, जिसको लेकर बवाल छिड़ा था। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों का खुलासा करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी किए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल AK Movie Facts को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से चला जाए। तो चलिए दोस्तों अब हम ऐसे विस्तार में बात कर लेते हैं राम सेतु फिल्म के बारे में। दोस्तों बात करें इस फिल्म के रिलीज डेट के बारे में तो इस फिल्म को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया। वहीं पे दोस्तों फिल्म के रनिंग टाइम के बारे में हम बात करें तो इस फिल्म का टाइमिंग जो है 143 मिनट की रखी गई थी। वहीं दोस्तों फिल्म की बजट के ऊपर बात की जाए तो इस पूरी फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च हुआ था। और इसी के साथ बात करें फिल्म की बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट के बारे में तो दोस्तों इस मूवीज़ ने ओवरऑल बानवे करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इस मूवीज़ ने तकरीबन 20 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान किया। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस के ऊपर। और वहीं दोस्तों फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म को प्राइम वीडियो में रखा गया है। वहीं पे दोस्तों केबब गोड फिल्म द्वारा फिल्म को बनाया गया। साथ ही साथ दोस्तों लाइका प्रोडक्शन और फिर जो है एम्बेडेसिया एंटरटेनमेंट और फिर महावीर जैन फिल्म द्वारा इस मूवीज़ को बनाया गया। वहीं दोस्तों फिल्म के अधिकार भी आपको जी स्टूडियो पर देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फिल्म आपको प्राइम वीडियो में और जी स्टूडियो पर भी देखने को ये मूवी मिल जाती है। फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर akshay kumar, Jacqueline Fernandez, उनके अलावा नुसरत भरूचा और फिर जो है सत्यदेव ने फिल्म में अभिनय किया। बात करें फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो अभिषेक शर्मा जी ने फिल्म को डायरेक्ट किया है। वहीं दोस्तों कहानी लेखक के बारे में हम बात करें तो अभिषेक शर्मा जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया। उनके साथ ही अभिषेक शर्मा और फिर जो है चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया है, जो कि दोस्तों कहानी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी रिलीज होने के बाद।
वहीं दोस्तों फिल्म की घोषणा के ऊपर बात करें तो इस फिल्म की घोषणा नवंबर के महीने 2020 में फिल्म के बारे में बताया गया था। वही दोस्तों जिसकी प्रमुख फोटोग्राफी 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई थी। साथ ही कोविड 19 महामारी के बीच उत्पादन को असफलताओं और फिर जो है देरी का सामना करना पड़ा। इसकी वजह से फिल्मांकन अक्टूबर 2021 में फिर से शुरू हुआ और जनवरी 2022 में ऊटी, गुजरात, दमन और दीव, मालदीव और फिर मुंबई के पास इस फिल्म को शूट किया गया। इसी के साथ दोस्तों राम सेतु को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान नाटकीय रूप से फिल्म को रिलीज किया गया था और इससे आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पे तिरानवे करोड़ की कमाई की, लेकिन ये फिल्म अपने 110 करोड़ के बजट की भरपाई करने में इस मूवीज ने विफलता दिखाई है। वहीं दोस्तों फिल्म के ढलान के ऊपर बात करें, फिल्म की उत्पादन प्रोडक्शन के ऊपर बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के लिए सबसे पहले द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की तरफ से दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के निर्देशक अभिषेक शर्मा जी 2007 से एक प्लॉट एक प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे थे। जब दोस्तों उन्हें राम सेतु से जुड़े एक अदालती मामले के बारे में पता चला, तब जाकर ये फिल्म akshay kumar की मां अरुणा भाटिया और फिर विक्रम मल्होत्रा द्वारा akshay kumar की केप अप गुड फिल्म द्वारा, उसी के साथ दोस्तों एम्बदेसिया एंटरटेनमेंट द्वारा लाइका प्रोडक्शंस और फिर जो है अमेजन प्राइम वीडियो की प्रोडक्शन कंपनियों के तहत सह निर्मित इस फिल्म को किया गया है, जो कि दोस्तों ये भारत में अमेजन का पहला बॉलीवुड प्रोडक्शन है बताया गया। वहीं अरुणा भाटिया का सितंबर 2021 में निधन हो गया था। इसकी वजह से चंद्र प्रकाश द्विवेदी को रचनात्मक निर्माता के रूप में साइन किया गया था। akshay kumar ने फिल्म को अतीत, वर्तमान और फिर जो है भविष्य की पीढ़ियों के बीच एक पुल के रूप में वर्णित किया, जो कि अम्बुदतिया एंटरटेनमेंट के सीईओ सह निर्माता विक्रम मल्होत्रा ने फिल्म को तथ्यों, विज्ञान और ऐतिहासिक जो है विरासत पर बनी कहानी के बारे में बताया। जो कि आपको बता दें फिल्म टीम ने dating the era of Lord Ram 2004 और फिर जो पुस्तक के साथ साथ जो है फिल्म का पूरा तत्व और अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञों से परामर्श लिया था फिल्म को बनाने में। ये सब कुछ सेट होने के बाद मार्च 2021 की शुरुआत में मीडिया रिपोर्ट ने पुष्टि किया था कि जैकलिन फर्नांडिस और नुसरत भरूचा को akshay kumar के साथ इस फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया है। जून के महीने 2021 में सत्यदेव कंचना ने खुलासा किया था कि ये हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म का हिस्सा होने के लिए तैयार है, जो कि फिल्म की आधिकारिक घोषणा 14 नवंबर 2020 को दिवाली के मौके पर की गई थी और सितंबर 2020 की पिछली रिपोर्ट में सुझाव दिया गया था कि फिल्म की शूटिंग अयोध्या और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों के औसत बुद्ध नागर जिले में किया जाएगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म के लिए प्रस्तावित फिल्म सिटी में होगी बताया गया, जो कि 18 मार्च 2021 को अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर में टीम द्वारा पूजा समारोह के बाद मुहूर्त शॉट आयोजित किया गया था, लेकिन दोस्तों वहां पर लोगों की एक बड़ी जो है अनियंत्रित भीड़ के कारण मुख्य अभिनेताओं द्वारा अयोध्या में राम की पैड़ी घाट की एक योजनाबद्ध यात्रा रद्द कर दी गई थी। उसी वक्त दोस्तों कोविड नाइन्टीन का भी चर्चा चल रहा था। प्रिंसिपल फोटोग्राफी के वक्त 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई, जो कि मध्य द्वीप पर एक विशाल सेट का निर्माण किया जा चुका था, जहां पे शूटिंग 5 अप्रैल को शुरू होने वाली थी। हालांकि दोस्तों 4 अप्रैल को कोविड नाइन्टीन के लिए सकारात्मक परीक्षण किया गया था और दोस्तों एक दिन बाद 5 अप्रैल को फिल्मांकन दल के 45 सदस्यों ने सकारात्मक परीक्षण किया, जिसके कारण फिल्मांकन अनिश्चित काल के लिए रोक दिया गया, जिसकी वजह से सह निर्माता मल्होत्रा ने रिपोर्टों का खंडन किया। वहीं पे रिपोर्टरों का दावा किया गया था कि वो बिल्कुल गलत है इस चीज़ में और तथ्यों को पूरी तरह से गलत तरीकों से पेश किया गया है। और कहा गया था कि एक वहीं पे कहा गया था कि एक ऑफ लोकेशंस पर जो है परीक्षण स्थल पर सकारात्मक परीक्षण करने वाले 25 लोगों को हटा दिया गया था, जो कि लोग फिल्मांकन दल का हिस्सा बनने के योग्य थे। इसी के साथ दोस्तों उसी समय जो है महाराष्ट्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर के प्रसार को रोकने के लिए तालाबंदी लगा दी थी और इसके साथ ही कई करोड़ सदस्यों के सकारात्मक जो है परीक्षण के कारण फिल्म निर्माताओं को मुंबई शेड्यूल रद्द करना पड़ा था और मध्यद्वीप पर सेट को ध्वस्त भी कर दिया गया था। इसके बाद ही akshay kumar अपनी अन्य फिल्मों पर काम करने चले गए, जिनमें बता दें रक्षाबंधन फिल्म शामिल, शामिल थी, कठपुतली फिल्म शामिल थी, जिसका लंदन में 2 महीनों का लंबा शेड्यूल रखा गया था, जो कि राम सेतु की शूटिंग पर लौटने से पहले अक्टूबर में इन दोनों फिल्मों को इन्होंने निपटा दिया था, शूटिंग करके ख़त्म कर दिया था। उसके बाद विस-, विस्तार से काम करने के लिए राम सेतु फिल्म के ऊपर वापस चले आए, जो कि दोस्तों पहले की रिपोर्ट में संकेत दिया गया था कि फिल्मांकन सितंबर 2021 में फिर से शुरू होगा। हालांकि ये केवल अक्टूबर 2021 के मध्य में ऊटी में एक शेड्यूल के साथ शुरू हुआ। प्रमुख पानी के नीचे के एक्शन से दृश्य, साथ ही साथ समुद्री शूटिंग और चर्मोदकर्ष की शूटिंग जो है श्रीलंका में की जानी थी, जो कि श्रीलंका में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ये संभव नहीं था, जिससे फिल्मांकन टीम के लिए यहाँ पे संगरोध प्रतिबंधों के तहत यात्रा करना मुश्किल हो गया, जो कि फिल्म निर्माताओं ने केरल और गुजरात में यहाँ पे वैकल्पिक स्थान की तलाश की। केरल में कोविड के बढ़ते मामलों के कारण इसका चयन नहीं किया गया वहाँ पर, और अंत में शूटिंग के लिए दमन और दीव को चुना गया था।
जो कि कुछ दृश्य मुंबई में भी फिल्माए गए और दृश्य पूरे किए गए वहीं पर। 5 दिसंबर तक जो है दीव में शूटिंग पूरी हो चुकी थी, जो 31 जनवरी 2022 को कुमार ने शूटिंग पूरी की और वहीं पे पानी के नीचे के दृश्यों के लिए एक वास्तविक जो है यहाँ पे 100 शूट का उपयोग करने की योजना बनाई गई थी। हालांकि इसे पहनने और इसमें जो है शूटिंग करने की चुनौतियों के कारण टीम ने एक प्रतिकृत का विकल्प चुना और आपको बता दें 150 करोड़ से लेकर यूएस में कन्वर्ट करते हैं तो 19 मिलियन की लागत से बनाई गई थी। वहीं फिल्म का बजट 85 करोड़ बताया गया था पहले। अब इन सब चीज़ों के बाद अप्रैल 2022 के एंडिंग में फिल्म निर्माता ने akshay kumar के साथ उनके अलावा सत्यदेव और फिर जो है फर्नांडिस को दर्शाते हुए एक पोस्टर जारी किया, जो कि पोस्टर जो कि वायरल हो गया था। जल्दी सोशल मीडिया पर मीम्स के रूप में साइबर ट्रोलिंग का शिकार हो गया। वही क्योंकि दोस्तों akshay kumar एक जलती हुई जो है मशाल पकड़े हुए दिखाई दे रहे थे इस पोस्टर में, जबकि जैकलिन फर्नांडिस एक शक्तिशाली टॉर्च की रोशनी पकड़े हुए दिखाई दे रही थी। इसी के साथ आपको बता दें अक्टूबर में फिल्म निर्माता ने एक मोबाइल गेम जारी किया, जिसमें फिल्म के मुख्य पात्र डॉक्टर आर्यन और फिर जो है कुल श्रेष्ठ शंड्रा इसमें शामिल हुए। दोस्तों जून 2022 में ऐसी रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें जो है दावा किया गया था कि राम सेतु नाटकीय रिलीज के बजाय जो है ओटीटी रिलीज होगी ये फिल्म। कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि ये akshay kumar की पिछली फिल्मों सम्राट पृथ्वीराज 2022 और फिर जो है बच्चन पांडे फिल्म 2022 के खराब जो है प्रदर्शन के कारण था। वहीं फिल्म निर्माताओं ने इन खबरों को अप्रामाणिक बताते हुए स्पष्ट किया था कि फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी और ये फिल्म 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान रिलीज होगी, ये भी बताया गया था। अब दोस्तों फिल्म की कहानी के ऊपर बहुत सारी बातें भी छिड़ी हुई थी। बात करें फिल्म के रिस्पॉन्स के बारे में, रिव्यू रेटिंग के बारे में, तो राम सेतु फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली थी, क्योंकि दोस्तों समीक्षा एग्रीगेटर रोटन टमाटोज पर फिल्म को 10 समीक्षकों के आधार पर 20 की अनुमोद रेटिंग इस फिल्म को मिला हुआ है, जो कि द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को 5 में से सिर्फ 1.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है फिल्म के बारे में कि ये फिल्म एक पैदल यात्रियों का अनुभव कहा जा सकता है जो कि केवल अपना संदेश घर घर पहुंचाने में रुचि रखती है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से बताया गया है। इसी के साथ दोस्तों फर्स्ट पोस्ट की तरफ से अन्ना एम एम वेटिकैट ने इस फिल्म को रिव्यू किया। इन्होंने हिंदुत्व परियोजना के बारे में फिल्म के बारे में कहा, ये देखते हुए कि निर्देशक ने akshay kumar के चरित्र को एक गैर वानित्व नास्तिक से सोशल मीडिया जो है प्रचार में बदलने के लिए इस स्क्रिप्ट ने कोई भी विश्वसनीय प्रगति नहीं छोड़ी है और ये करके जो है तथ्य और कल्पना के बीच के अंतर को स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया। फिर उन्होंने कमज़ोर कहानी, शौकिया और फिर स्पष्ट रूप से इच्छुक जो है बाहुबली की आलोचना की, जो कि फिल्म का दृश्य प्रभाव और कलाकारों के प्रदर्शन से देखने लायक है बताया। लेकिन सत्यदेव की प्रशंसा भी की, जहाँ पे वेटी कैट ने यह भी लिखा है कि ये जो है संभावित जो है विस्फोटक सामग्री से निपटने वाली फिल्म के लिए आश्चर्यजनक रूप से जो है सपाट बैठता है। इसी तरह नम्रता जोशी ने स्क्रीन इंटरनेशनल के लिए समीक्षा करते हुए लिखा, फिल्म के कथानक में कमी है, कल्पना और फिर जो है मौलिकता और फिर रोमांस के बिना एक्शन दृश्य दिखाया गया है। उन्होंने कहा कि फिल्म में हिंदू वर्चस्व को चित्रित किया गया है ज़्यादातर, बल्कि कहानी में छिपाया हुआ इन चीज़ों को और फिर जो है समांतर में हिंदू और फिर जो है पीड़ित है, इसको देखकर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि राम सेतु दक्षिणपंथी बॉलीवुड में एक और जो है प्रचार फिल्म है। इसमें akshay kumar जो है फिल्म के अंदर ध्वजवाहक के रूप में काम करते हुए दिखाई दिए हैं और फिल्म जो है अप्रभावी रही है, ये रिपोर्ट में इनके अपने रिस्पॉन्स में बताया गया है। इस रिव्यू के बाद फर्स्ट पोस्ट में सुभाष के झा ने इस फिल्म के बारे में लिखा है कि ये फिल्म हिंदुत्व विचारधारा पर आधारित है और बाद में जो है खुद को यहाँ पे पौराणिक कथाओं में ढाल लेती है। उन्होंने कहा कि ये फिल्म हिंदुत्व समर्थक किसी भी फिल्म का जो है मजाक उड़ाने और उसे कमज़ोर करने के कमज़ोर करने के यहाँ पे वामपंथियों के बड़े जो है प्रयासों का हिस्सा है। और उन्होंने कहा कि फिल्म को सत्ता समर्थक जो है प्रचार के रूप में समझाना निराधार है। उन्होंने सत्यदेव को छोड़कर बाकी सभी कलाकारों का प्रदर्शन निराश उनको लगा। उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म इंडिया जोन्स जैसे जो है साहसिक कार्य के बजाय जो है यहाँ पे आस्था बनाम अंधविश्वास की बहस पर ध्यान देने के लिए केंद्रित करने के लिए रखी गई थी। अब इस तरह यहाँ पे एनडीटीवी के तरफ से दोस्तों समीक्षा करते हुए सेबल चटर्जी ने इस फिल्म को फाइव में से 1.5 स्टार रेटिंग दी और इन्होंने अपने रेटिंग के बारे में क्या लिखा है चलिए बात करते हैं। इन्होंने लिखा है कि फिल्म भारतीय इतिहास के बारे में ऐसे सिद्धांत प्रस्तुत करती है जो ऐतिहासिक और फिर जो है पौराणिक कथाओं में और कल्पना के बीच की जो है रेखाओं को धुंधला करते हुए वैज्ञानिक और फिर जो है विद्वानों के अध्ययन से सहमत नहीं है। उन्होंने लिखा है कि फिल्म खराब ढंग से लिखी गई है, जो कि घटिया तरीके से इस फिल्म को बनाया गया है और खराब अभिनय भी इस मूवीज़ में किया गया है, जो कि आपको बता दें आदिम दृश्य प्रभाव के साथ एक अनभिज्ञ दल को प्रस्तुत किया गया है और अंत तक राम के अविश्वासों को दंडित करने के लिए एक संदेश प्रस्तुत करती है ये फिल्म।
इसी तरह बता दें दी प्रिंट के लिए समीक्षा करते हुए टीना दास ने इस फिल्म को 5 में से 2.5 स्टार रेटिंग इन्होंने इस मूवीज़ को दिया है। और दोस्तों इन्होंने लिखा है कि फिल्म दर्शकों को ये समझाने की कोशिश करती है कि हिंदू धर्म और सामान्य रूप से धर्म उन्हें मुक्ति दिला सकती है। उन्होंने इंडिया जोन्स की तरफ से और फिर नेशनल जो है ट्रेंजर के नायकों की नकल करने की पूरी कोशिश के बावजूद akshay kumar के प्रदर्शन को असंबद्ध बताया गया। उन्होंने लिखा है कि फिल्म में ऐतिहासिक और मिथन के साथ साथ जो हिंदुत्व विचारधाराओं को भी शामिल किया गया है। और इसी तरह दृश्य प्रभाव और सीजीआई एनिमेशन को दोषपूर्ण बताया गया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई इन बारीकियों को नज़रअंदाज करने में कामयाब हो जाए तो फिल्म रोमांचकारी होगी। जो कि स्क्रॉल इन में नंदिनी रामनाथ ने राम सेतु की आलोचना करते हुए इसे दृश्य प्रभाव के साथ जो है व्हाट्सअप फॉरवर्ड बताया। उन्होंने लिखा है कि उस कथा में तर्क या फिर जो है बुनियादी सामान्य ज्ञान के लिए कोई भी गुंजाइश नहीं है, जो इस बात पर जोर देती है कि धार्मिक विश्वास को यहीं पे धर्मनिरपेक्ष ज्ञान से ऊपर खा जाना चाहिए। उन्होंने कथानक और कलाकारों के प्रदर्शन में भी कमी पाई और फिर बताया है द हिंदू के तरफ से अनुज कुमार ने कि ये कहते हुए फिल्म की आलोचना की कि ये एक जो है सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार के सांस्कृतिक और फिर घोषणा पत्र के समान लगता है इस मूवीज़ की कहानी। उन्होंने फिल्म की तुलना करते हुए विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित की गई द कश्मीर फाइल फिल्म 2022 से की, जहां दोनों फिल्मों में हिंदू समाज के भीतर उदार और फिर धर्मनिरपेक्ष मूल्यों को एक खतरे के रूप में दर्शाया गया है, जिससे दोस्तों निपटने की ज़रूरत है। दोनों फिल्में बहुसंख्याओं के उत्पीड़न के दृष्टिकोण को और दृष्टिकोण से लिखी गई थी और हिंदुओं को यहाँ पे उपदेश भी दिया गया है फिल्म के माध्यम से। इसी तरह दोस्तों अभिमन्यु माथुर जी ने हिंदुस्तान टाइम्स के लिए समीक्षा करते हुए पाया कि फिल्म मज़ेदार और रोमांचक है। उन्होंने इस फिल्म की कहानी को रोमांचकारी बताया है। उन्होंने लिखा है कि पानी के अंदर का फिल्मांकन बीबीसी की तरफ से प्रकृति और फिर जो है वितरित चित्र की तरफ से द ब्लू प्लेनेट की याद दिलाती है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि पूरी कास्ट का उद्देश्य कथानक में शामिल हुआ दिखाई देता है। शामिल हुआ और फिर जो है शामिल हुए बिना केवल जो है akshay kumar के चरित्र का साथ देना पर यहाँ पे प्रतीत होता है कि हालांकि उन्होंने परवेश कारण और फिर जो है सत्यदेव की प्रशंसा की, जो कि उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म ने akshay kumar को उनकी हालिया फिल्मों की तुलना में अलग प्रदर्शन करने का मौका दिया है इस फिल्म में। इसी तरह जिसने मोशन पिक्चर्स के रूप में छिपी हुई सार्वजनिक सेवा घोषणाओं के रूप में आलोचना की थी, उन्होंने इस वर्ष की हिंदी फिल्मों में बैकग्राउंड स्कोर को सर्वश्रेष्ठ पाया, लेकिन दृश्य प्रभाव और फिर कंप्यूटर जो है ग्राफिक्स को संदिग्ध पाया। उनका मानना था कि जब कोई जो है मेलोड्रामा को नज़रअंदाज करने में कामयाब होता है तो फिल्म मज़ेदार हो जाएगी। इंडिया टुडे के नया रीता मुखर्जी ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु बेहद कमज़ोर लगता है देखने में, साथ ही साथ इसमें बहुत कम या फिर कोई जो है सिनेमाई अपील नहीं की गई है। अंत में ये ना तो मज़ेदार है और न ही गंभीर है। जो कि जूम की तरफ से संजीता झुंझुनवाला ने फिल्म को थ्री स्टार रेटिंग देते हुए कहा, फिल्म एक ऐसे आधार पर आधारित है जो कि दिलचस्प है, लेकिन बीच-बीच में एक खिंचाव जैसा महसूस होता है और साथ ही बहुत महत्वाकांक्षी भी लगता है। बॉलीवुड की तरफ से हंगामा की तरफ से लिखते हुए फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया गया और इसके दिलचस्प होने और फिर जो है क्लाइमेक्स को अच्छी तरह से जो है निष्पादित करने की प्रशंसा की, लेकिन कथानक और वीएफएक्स की आलोचना भी किया गया है फिल्म के अंदर। और दोस्तों फिल्म फेयर के देवेश शर्मा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, फिल्म akshay kumar के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आई। उन्होंने एक गीकी जो है एक आदमी को एकेडमिक बनने की पूरी कोशिश की है और अपनी जो है भूमिका को बहुत कम निभाया है। द क्वीन की तरफ से जो है प्रत्यक्ष मिश्रा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, राम सेतु मुख्य रूप से स्क्रिप्ट और उसके उपचार की जो है फिल्म के अंदर घटियाता के कारण जो है निराश किया गया है। पिंक विला के हिमेश मांकड़ ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु एक बुरी फिल्म नहीं है लेकिन ये अच्छी भी नहीं है। ये कहीं ना कहीं बीच की फिल्म है जो कि विषय के कुछ लोग होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि फिल्म के निर्देशक ने प्राकृतिक जो है शक्तियों के विरोध में विरोध को भी एक जो है यहाँ पे एकीकृत करके अपनी जो है दृष्टि को व्यापक बना दिया था और केवल जो है मानवीय जो है बुराइयों तक ही सीमित रखा गया। टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से रेणुका व्यवहार ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग इन्होंने भी दिया और लिखा है, कुछ अच्छे पीछा करने वाले दृश्यों को छोड़कर राम सेतु फिल्म में कोई भी जो है चिंगारी नहीं है और ये बहुत अधिक उपदेशात्मक है। जो कि न्यूज़ अठारह की तरफ से जो है निषाद थाइवल लिप ने फिल्म को फाइव में से जीरो पॉइंट फाइव स्टार दी और लिखा है कि फिल्म की आलोचना करते हुए लिखा गया है कि फिल्म की कथानक रेखा वीएफएक्स और कहानी कहने की क्षमता को जरूर दिखाता है। दोस्तों दर्शकों के बीच में दर्शकों के बीच जो है मौखिक प्रचार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका और दर्शकों की संख्या कम हो गई इस तरह, और इस प्रकार बॉक्स ऑफिस संग्रह कम हो गया फिल्म का। जो कि भारतीय भारतीय राजनेता जो है सुब्रमण्यम स्वामी ने अगस्त 2022 में कहा था कि उन्होंने सत्या सभरवाल सत्य सभरवाल पर एज यहाँ पे एडवोकेट के माध्यम से सिनेमा अभिनेता akshay kumar पर जो है यहाँ पे भाटिया और उनके एट अन्य लोगों को राम सेतु गाथा को विकृत करने के लिए कानूनी नोटिस भी जारी किया था।
इस तरह से मध्य प्रदेश के गृह मंत्री जो है नरोत्तम मिश्रा जी ने फिल्म की प्रशंसा करते हुए कहा कि ये फिल्म राम सेतु पुल के बारे में सच्चाई बताएगी और कहा कि ये मानव निर्मित है और रामायण काल के दौरान जो है बनाया गया था। इसी तरह दोस्तों दिवाली के आसपास जो है छुट्टियों पे और फिर जो है मौसम में रिलीज होने का कोई भी कारण व्यापार विश्लेषकों की बॉक्स ऑफिस पर अच्छी जो है शुरुआत की उम्मीद के साथ जो है राम सेतु फिर जो है सिनेमाघरों में रिलीज हुई। वहीं इस फिल्म ने अजय देवगन के साथ अभिनीत की गई thank you thank God movie के साथ जो है प्रतिस्पर्धा की, जो कि उस दिन रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस संग्रह में वो जो हिस्सेदारी हासिल करने में असफल सफल रही फिल्म ने। और अपने पहले प्रदर्शन के दौरान जो है फिल्म जो दिवाली के दिन और फिर जो है दिवाली के बाद रिलीज हुई थी, वहीं पे त्यौहारिक जो है सीजन की छुट्टियों का फ़ायदा इस मूवीज़ ने बहुत ही ज़्यादा उठाया था। हालांकि संग्रह जो है विश्लेषकों की उम्मीदों से कम रहा। फिल्म ने अपने जो है पहले दिन घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 15 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन किया। दूसरे दिन फिर 11 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन इस फिल्म ने किया। तो कहीं ना कहीं फिल्म का बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट भी ज़्यादा खास नहीं रहा और ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई है 2022 में। दोस्तों इस फिल्म की कथानक भी बहुत ही लंबी है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लंबी कहानी भी अब दर्शकों को बहुत ज़्यादा बोरिंग करने लग गया है। इस तरह की फिल्मों में ज़्यादा लंबी कहानी को लोग अब ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं। जैसे कि दोस्तों फिल्म में जो दिखाया गया है वो कहानी रियल है या फिर झूठी है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और इसी के साथ दोस्तों जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब भी दोस्तों दर्शकों में एक अलग ही किस्म का क्रेज़ देखने को मिला था। और लेकिन साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के ऊपर भी बवाल मचा था, क्योंकि इस फिल्म की कहानी कहीं ना कहीं दोस्तों हिंदू धर्म से रिलेटिव थी, इसके वजह से फिल्म के ऊपर चर्चा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के अंदर बताई गई कहानी के ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा सवाल उठाया गया था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हुई थी फिल्म के अंदर जिसको लेकर akshay kumar के ऊपर भी बवाल खड़ा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के हीरो akshay kumar के स्टारडम पर भी सवाल किया गया, क्या वो सिर्फ इसी तरह का फिल्में लेकर आते रहेंगे। इससे पहले दोस्तों ओ माई गॉड फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी, जिसमें akshay kumar ने हिंदू धर्म के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा नकेल कसी थी। और साथ ही साथ दोस्तों अब 2022 के अंदर ये फिल्म रिलीज हुई थी राम सेतु, जिसमें इन्होंने भगवान राम के ऊपर बताई गई कहानी को इन्होंने दोहराया। फिल्म के अंदर जो घटनाएं थी उसके बारे में कुछ न कुछ तो बात कही है, जिसको लेकर बवाल छिड़ा था। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों का खुलासा करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी किए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल AK Movie Facts को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से चला जाए। तो चलिए दोस्तों अब हम ऐसे विस्तार में बात कर लेते हैं राम सेतु फिल्म के बारे में। दोस्तों बात करें इस फिल्म के रिलीज डेट के बारे में तो इस फिल्म को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया। वहीं पे दोस्तों फिल्म के रनिंग टाइम के बारे में हम बात करें तो इस फिल्म का टाइमिंग जो है एक सौ मिनट की रखी गई थी। वहीं दोस्तों फिल्म की बजट के ऊपर बात की जाए तो इस पूरी फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च हुआ था। और इसी के साथ बात करें फिल्म की बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट के बारे में तो दोस्तों इस मूवीज़ ने ओवरऑल बानवे करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इस मूवीज़ ने तकरीबन 20 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान किया। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस के ऊपर। और वहीं दोस्तों फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म को प्राइम वीडियो में रखा गया है। वहीं पे दोस्तों केबब गोड फिल्म द्वारा फिल्म को बनाया गया। साथ ही साथ दोस्तों लाइका प्रोडक्शन और फिर जो है एम्बेडेसिया एंटरटेनमेंट और फिर महावीर जैन फिल्म द्वारा इस मूवीज़ को बनाया गया। वहीं दोस्तों फिल्म के अधिकार भी आपको जी स्टूडियो पर देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फिल्म आपको प्राइम वीडियो में और जी स्टूडियो पर भी देखने को ये मूवी मिल जाती है। फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर akshay kumar, Jacqueline Fernandez, उनके अलावा नुसरत भरूचा और फिर जो है सत्यदेव ने फिल्म में अभिनय किया। बात करें फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो अभिषेक शर्मा जी ने फिल्म को डायरेक्ट किया है। वहीं दोस्तों कहानी लेखक के बारे में हम बात करें तो अभिषेक शर्मा जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया। उनके साथ ही अभिषेक शर्मा और फिर जो है चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया है, जो कि दोस्तों कहानी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी रिलीज होने के बाद। वहीं दोस्तों फिल्म की घोषणा के ऊपर बात करें तो इस फिल्म की घोषणा नवंबर के महीने 2020 में फिल्म के बारे में बताया गया था। वहीं दोस्तों जिसकी प्रमुख फोटोग्राफी 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई थी। साथ ही कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच उत्पादन को असफलताओं और फिर जो है देरी का सामना करना पड़ा। इसकी वजह से फिल्मांकन अक्टूबर 2021 में फिर से शुरू हुआ और जनवरी 2022 में ऊटी, गुजरात, दमन और दीव, मालदीव और फिर मुंबई के पास इस फिल्म को शूट किया गया। इसी के साथ दोस्तों राम सेतु को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान नाटकीय रूप से फिल्म को रिलीज किया गया था और इससे आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पे तिरानवे करोड़ की कमाई की, लेकिन ये फिल्म अपने 110 करोड़ के बजट की भरपाई करने में इस मूवीज ने विफलता दिखाई है। वहीं दोस्तों फिल्म के ढलान के ऊपर बात करें, फिल्म की उत्पादन प्रोडक्शन के ऊपर बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के लिए सबसे पहले द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की तरफ से दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के निर्देशक अभिषेक शर्मा जी 2007 से एक प्लॉट एक प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे थे, जब दोस्तों उन्हें राम सेतु से जुड़े एक अदालती मामले के बारे में पता चला, तब जाकर ये फिल्म akshay kumar की मां अरुणा भाटिया और फिर विक्रम मल्होत्रा द्वारा akshay kumar की केप अप गुड फिल्म द्वारा, उसी के साथ दोस्तों एम्बदेसिया एंटरटेनमेंट द्वारा लाइका प्रोडक्शंस और फिर जो है अमेजन प्राइम वीडियो की प्रोडक्शन कंपनियों के तहत सह निर्मित इस फिल्म को किया गया है।
जो कि दोस्तों ये भारत में अमेज़न का पहला बॉलीवुड प्रोडक्शन है बताया गया। वहीं अरुणा भाटिया का सितंबर 2021 में निधन हो गया था, इसकी वजह से चंद्र प्रकाश द्विवेदी को रचनात्मक निर्माता के रूप में साइन किया गया था। akshay kumar ने फिल्म को अतीत, वर्तमान और फिर जो है भविष्य की पीढ़ियों के बीच एक पुल के रूप में वर्णित किया, जो कि अम्बुदतिया एंटरटेनमेंट के सीईओ सह निर्माता विक्रम मल्होत्रा ने फिल्म को तथ्यों, विज्ञान और ऐतिहासिक जो है विरासत पर बनी कहानी के बारे में बताया। जो कि आपको बता दें फिल्म टीम ने dating the era of Lord Ram 2004 और फिर जो पुस्तक के साथ साथ जो है फिल्म का पूरा तत्व और अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञों से परामर्श लिया था फिल्म को बनाने में। ये सब कुछ सेट होने के बाद मार्च 2021 की शुरुआत में मीडिया रिपोर्ट ने पुष्टि किया था कि जैकलिन फर्नांडिस और नुसरत भरूचा को akshay kumar के साथ इस फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया है। जून के महीने 2021 में सत्यदेव कंचना ने खुलासा किया था कि ये हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म का हिस्सा होने के लिए तैयार है, जो कि फिल्म की आधिकारिक घोषणा 14 नवंबर 2020 को दिवाली के मौके पर की गई थी और सितंबर 2020 की पिछली रिपोर्ट में सुझाव दिया गया था कि फिल्म की शूटिंग अयोध्या और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों के औसत बूथ नागर जिले में किया जाएगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म के लिए प्रस्तावित फिल्म सिटी में होगी बताया गया, जो कि 18 मार्च 2021 को अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर में टीम द्वारा पूजा समारोह के बाद मुहूर्त शॉट आयोजित किया गया था। लेकिन दोस्तों वहां पर लोगों की एक बड़ी जो है अनियंत्रित भीड़ के कारण मुख्य अभिनेताओं द्वारा अयोध्या में राम की पैड़ी घाट की एक योजनाबद्ध यात्रा रद्द कर दी गई थी। उसी वक्त दोस्तों कोविड नाइन्टीन का भी चर्चा चल रहा था। प्रिंसिपल फोटोग्राफी के वक्त 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई, जो कि मध्य द्वीप पर एक विशाल सेट का निर्माण किया जा चुका था। यहाँ पे शूटिंग 5 अप्रैल को शुरू होने वाली थी। हालांकि दोस्तों 4 अप्रैल को कोविड नाइन्टीन के लिए सकारात्मक परीक्षण किया गया था और दोस्तों एक दिन बाद 5 अप्रैल को फिल्मांकन दल के 45 सदस्यों ने सकारात्मक परीक्षण किया, जिसके कारण फिल्मांकन अनिश्चित काल के लिए रोक दिया गया, जिसकी वजह से सह निर्माता मल्होत्रा ने रिपोर्टों का खंडन किया। वहीं पे रिपोर्टरों का दावा किया गया था कि वो बिल्कुल गलत है इस चीज़ में और तथ्यों को पूरी तरह से गलत तरीकों से पेश किया गया है। और कहा गया था कि एक वहीं पे कहा गया था कि एक ऑफ लोकेशंस पर जो है परीक्षण स्थल पर सकारात्मक परीक्षण करने वाले 25 लोगों को हटा दिया गया था, जो कि लोग फिल्मांकन दल का हिस्सा बनने के योग्य थे।
इसी के साथ दोस्तों उसी समय जो है महाराष्ट्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर के प्रसार को रोकने के लिए तालाबंदी लगा दी थी और इसके साथ ही कई करोड़ सदस्यों के सकारात्मक जो है परीक्षण के कारण फिल्म निर्माताओं को मुंबई शेड्यूल रद्द करना पड़ा था और मालदीव पर सेट को ध्वस्त भी कर दिया गया था। इसके बाद ही akshay kumar अपनी अन्य फिल्मों पर काम करने चले गए, जिनमें बता दें रक्षाबंधन फिल्म शामिल, शामिल थी, कठपुतली फिल्म शामिल थी, जिसका लंदन में दो महीनों का लंबा शेड्यूल रखा गया था, जो कि राम सेतु की शूटिंग पर लौटने से पहले अक्टूबर में इन दोनों फिल्मों को इन्होंने निपटा दिया था, शूटिंग करके ख़त्म कर दिया था। उसके बाद विस-, विस्तार से काम करने के लिए राम सेतु फिल्म के ऊपर वापस चले आए, जो कि दोस्तों पहले की रिपोर्ट में संकेत दिया गया था कि फिल्मांकन सितंबर 2021 में फिर से शुरू होगा। हालांकि ये केवल अक्टूबर 2021 के मध्य में ऊटी में एक शेड्यूल के साथ शुरू हुआ। प्रमुख पानी के नीचे के एक्शन से दृश्य, साथ ही साथ समुद्री शूटिंग और चर्मोदकर्ष की शूटिंग जो है श्रीलंका में की जानी थी, जो कि श्रीलंका में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ये संभव नहीं था, जिससे फिल्मांकन टीम के लिए यहाँ पे संगरोध प्रतिबंधों के तहत यात्रा करना मुश्किल हो गया, जो कि फिल्म निर्माताओं ने केरल और गुजरात में यहाँ पे वैकल्पिक स्थान की तलाश की। केरल में कोविड के बढ़ते मामलों के कारण इसका चयन नहीं किया गया वहाँ पर, और अंत में शूटिंग के लिए दमन और दीव को चुना गया था, जो कि कुछ दृश्य मुंबई में भी फिल्माए गए और दृश्य पूरे किए गए वहीं पर। 5 दिसंबर तक जो है दीव में शूटिंग पूरी हो चुकी थी, जो 31 जनवरी 2022 को कुमार ने शूटिंग पूरी की और वहीं पे पानी के नीचे के दृश्यों के लिए एक वास्तविक जो है यहाँ पे 100 शूट का उपयोग करने की योजना बनाई गई थी। हालांकि इसे पहनने और इसमें जो है शूटिंग करने की चुनौतियों के कारण टीम ने एक प्रतिकृत का विकल्प चुना और आपको बता दें 150 करोड़ से लेकर यूएस में कन्वर्ट करते हैं तो 19 मिलियन की लागत से बनाई गई थी। वहीं फिल्म का बजट 85 करोड़ बताया गया था पहले। अब इन सब चीज़ों के बाद अप्रैल 2022 के एंडिंग में फिल्म निर्माता ने akshay kumar के साथ उनके अलावा सत्यदेव और फिर जो है फर्नांडिस को दर्शाते हुए एक पोस्टर जारी किया, जो कि पोस्टर जो कि वायरल हो गया था। जल्दी सोशल मीडिया पर मीम्स के रूप में साइबर ट्रोलिंग का शिकार हो गया। वही क्योंकि दोस्तों akshay kumar एक जलती हुई जो है मशाल पकड़े हुए दिखाई दे रहे थे इस पोस्टर में, जबकि जैकलिन फर्नांडिस एक शक्तिशाली टॉर्च की रोशनी पकड़े हुए दिखाई दे रही थी। इसी के साथ आपको बता दें अक्टूबर में फिल्म निर्माता ने एक मोबाइल गेम जारी किया, जिसमें फिल्म के मुख्य पात्र डॉक्टर आर्यन और फिर जो है कुल श्रेष्ठ चंद्रा इसमें शामिल हुए। दोस्तों, जून 2022 में ऐसी रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें जो है दावा किया गया था कि राम सेतु नाटकीय रिलीज के बजाय जो है ओटीटी रिलीज होगी ये फिल्म। कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि ये akshay kumar की पिछली फिल्मों सम्राट पृथ्वीराज 2022 और फिर जो है बच्चन पांडे फिल्म 2022 के खराब जो है प्रदर्शन के कारण था। वहीं फिल्म निर्माताओं ने इन खबरों को अप्रामाणिक बताते हुए स्पष्ट किया था कि फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी और ये फिल्म 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान रिलीज होगी, ये भी बताया गया था। अब दोस्तों, फिल्म की कहानी के ऊपर बहुत सारी बातें भी छिड़ी हुई थी। बात करें फिल्म के रिस्पॉन्स के बारे में, रिव्यू रेटिंग के बारे में, तो राम सेतु फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली थी, क्योंकि दोस्तों समीक्षा एग्रीगेटर रोटन टमाटोज पर फिल्म को 10 समीक्षकों के आधार पर 20 की अनुमोद रेटिंग इस फिल्म को मिला हुआ है, जो कि द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को 5 में से सिर्फ 1.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है फिल्म के बारे में कि ये फिल्म एक पैदल यात्रियों का अनुभव कहा जा सकता है जो कि केवल अपना संदेश घर घर पहुंचाने में रुचि रखती है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से बताया गया है। इसी के साथ दोस्तों फर्स्ट पोस्ट की तरफ से अन्ना एम एम वेटी कैट ने इस फिल्म को रिव्यू किया। इन्होंने हिंदुत्व परियोजना के बारे में फिल्म के बारे में कहा, ये देखते हुए कि निर्देशक ने akshay kumar के चरित्र को एक गैर वानित्व नास्तिक से सोशल मीडिया जो है प्रचार में बदलने के लिए इस स्क्रिप्ट ने कोई भी विश्वसनीय प्रगति नहीं छोड़ी है और ये करके जो है तथ्य और कल्पना के बीच के अंतर को स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया। फिर उन्होंने कमज़ोर कहानी, शौकिया और फिर स्पष्ट रूप से इच्छुक जो है बाहुबली की आलोचना की, जो कि फिल्म का दृश्य प्रभाव और कलाकारों के प्रदर्शन से देखने लायक है बताया। लेकिन सत्यदेव की प्रशंसा भी की, जहां पे वेटी कैट ने यह भी लिखा है कि ये जो है संभावित जो है विस्फोटक सामग्री से निपटने वाली फिल्म के लिए आश्चर्यजनक रूप से जो है सपाट बैठता है। इसी तरह नम्रता जोशी ने स्क्रीन इंटरनेशनल के लिए समीक्षा करते हुए लिखा, फिल्म के कथानक में कमी है, कल्पना और फिर जो है मौलिकता और फिर रोमांस के बिना एक्शन दृश्य दिखाया गया है। उन्होंने कहा कि फिल्म में हिंदू वर्चस्व को चित्रित किया गया है ज़्यादातर, बल्कि कहानी में छिपाया हुआ इन चीज़ों को और फिर जो है समांतर में हिंदू और फिर जो है पीड़ित है, इसको देखकर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि राम सेतु दक्षिणपंथी बॉलीवुड में एक और जो है प्रचार फिल्म है। इसमें akshay kumar जो है फिल्म के अंदर ध्वजवाहक के रूप में काम करते हुए दिखाई दिए हैं और फिल्म जो है अप्रभावी रही है, ये रिपोर्ट में इनके अपने रिस्पॉन्स में बताया गया है।
इस रिव्यू के बाद फर्स्ट पोस्ट में सुभाष के झा ने इस फिल्म के बारे में लिखा है कि ये फिल्म हिंदुत्व विचारधारा पर आधारित है और बाद में जो है खुद को यहाँ पे पौराणिक कथाओं में ढाल लेती है। उन्होंने कहा कि ये फिल्म हिंदुत्व समर्थक किसी भी फिल्म का जो है मजाक उड़ाने और उसे कमज़ोर करने के कमज़ोर करने के यहाँ पे वामपंथियों के बड़े जो है प्रयासों का हिस्सा है। और उन्होंने कहा कि फिल्म को सत्ता समर्थक जो है प्रचार के रूप में समझाना निराधार है। उन्होंने सत्यदेव को छोड़कर बाकी सभी कलाकारों का प्रदर्शन निराश उनको लगा। उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म इंडिया जोन्स जैसे जो है साहसिक कार्य के बजाय जो है यहाँ पे आस्था बनाम अंधविश्वास की बहस पर ध्यान देने के लिए केंद्रित करने के लिए रखी गई थी। अब इस तरह यहाँ पे एनडीटीवी के तरफ से दोस्तों समीक्षा करते हुए सेबल चटर्जी ने इस फिल्म को फाइव में से 1.5 स्टार रेटिंग दी और इन्होंने अपने रेटिंग के बारे में क्या लिखा है चलिए बात करते हैं। इन्होंने लिखा है कि फिल्म भारतीय इतिहास के बारे में ऐसे सिद्धांत प्रस्तुत करती है जो ऐतिहासिक और फिर जो है पौराणिक कथाओं में और कल्पना के बीच की जो है रेखाओं को धुंधला करते हुए वैज्ञानिक और फिर जो है विद्वानों के अध्ययन से सहमत नहीं है। उन्होंने लिखा है कि फिल्म खराब ढंग से लिखी गई है, जो कि घटिया तरीके से इस फिल्म को बनाया गया है और ख़राब अभिनय भी इस मूवीज़ में किया गया है, जो कि आपको बता दें आदिम दृश्य प्रभाव के साथ एक अनभिज्ञ दल को प्रस्तुत किया गया है और अंत तक राम के अविश्वासों को दंडित करने के लिए एक संदेश प्रस्तुत करती है ये फिल्म। इसी तरह बता दें दी प्रिंट के लिए समीक्षा करते हुए टीना दास ने इस फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग इन्होंने इस मूवीज़ को दिया है। और दोस्तों इन्होंने लिखा है कि फिल्म दर्शकों को ये समझाने की कोशिश करती है कि हिंदू धर्म और सामान्य रूप से धर्म उन्हें मुक्ति दिला सकती है। उन्होंने इंडिया जोन्स की तरफ से और फिर नेशनल जो है ट्रेंजर के नायकों की नकल करने की पूरी कोशिश के बावजूद akshay kumar के प्रदर्शन को असंबद्ध बताया गया। उन्होंने लिखा है कि फिल्म में ऐतिहासिक और मिथन के साथ साथ जो हिंदुत्व विचारधाराओं को भी शामिल किया गया है। और इसी तरह दृश्य प्रभाव और सीजीआई एनिमेशन को दोषपूर्ण बताया गया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई इन बारीकियों को नज़रअंदाज करने में कामयाब हो जाए तो फिल्म रोमांचकारी होगी, जो कि स्क्रॉल इन में नंदिनी रामनाथ ने राम सेतु की आलोचना करते हुए इसे दृश्य प्रभाव के साथ जो है व्हाट्सअप फॉरवर्ड बताया। उन्होंने लिखा है कि उस कथा में तर्क या फिर जो है बुनियादी सामान्य ज्ञान के लिए कोई भी गुंजाइश नहीं है, जो इस बात पर जोर देती है कि धार्मिक विश्वास को यहीं पे धर्मनिरपेक्ष ज्ञान से ऊपर खा जाना चाहिए। उन्होंने कथानक और कलाकारों के प्रदर्शन में भी कमी पाई और फिर बताया है द हिंदू के तरफ से अनुज कुमार ने कि ये कहते हुए फिल्म की आलोचना की कि ये एक जो है सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार के सांस्कृतिक और फिर घोषणा पत्र के समान लगता है इस मूवीज़ की कहानी।
उन्होंने फिल्म की तुलना करते हुए विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित की गई द कश्मीर फाइल फिल्म 2022 से की, जहां दोनों फिल्मों में हिंदू समाज के भीतर उदार और फिर धर्मनिरपेक्ष मूल्यों को एक खतरे के रूप में दर्शाया गया है, जिससे दोस्तों निपटने की ज़रूरत है। दोनों फिल्में बहुसंख्याओं के उत्पीड़न के दृष्टिकोण को और दृष्टिकोण से लिखी गई थी और हिंदुओं को यहाँ पे उपदेश भी दिया गया है फिल्म के माध्यम से। इसी तरह दोस्तों अभिमन्यु माथुर जी ने हिंदुस्तान टाइम्स के लिए समीक्षा करते हुए पाया कि फिल्म मज़ेदार और रोमांचक है। उन्होंने इस फिल्म की कहानी को रोमांचकारी बताया है। उन्होंने लिखा है कि पानी के अंदर का फिल्मांकन बीबीसी की तरफ से प्रकृति और फिर जो है चित्र की तरफ से द ब्लू प्लेनेट की याद दिलाती है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि पूरी कास्ट का उद्देश्य कथानक में शामिल हुआ दिखाई देता है। शामिल हुआ और फिर जो है शामिल हुए बिना केवल जो है akshay kumar के चरित्र का साथ देना पर यहाँ पे प्रतीत होता है कि हालांकि उन्होंने परवेश कारण और फिर जो है सत्यदेव की प्रशंसा की, जो कि उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म ने akshay kumar को उनकी हालिया फिल्मों की तुलना में अलग प्रदर्शन करने का मौका दिया है इस फिल्म में। इसी तरह जिसने मोशन पिक्चर्स के रूप में छिपी हुई सार्वजनिक सेवा घोषणाओं के रूप में आलोचना की थी, उन्होंने इस वर्ष की हिंदी फिल्मों में बैकग्राउंड स्कोर को सर्वश्रेष्ठ पाया, लेकिन दृश्य प्रभाव और फिर कंप्यूटर जो है ग्राफिक्स को संदिग्ध पाया। उनका मानना था कि जब कोई जो है मेलोड्रामा को नज़रअंदाज करने में कामयाब होता है तो फिल्म मज़ेदार हो जाएगी। इंडिया टुडे के नया रीता मुखर्जी ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु बेहद कमज़ोर लगता है देखने में, साथ ही साथ इसमें बहुत कम या फिर कोई जो है सिनेमाई अपील नहीं की गई है। अंत में ये ना तो मज़ेदार है और न ही गंभीर है। जो कि जूम की तरफ से संजीता झुंझुनवाला ने फिल्म को थ्री स्टार रेटिंग देते हुए कहा, फिल्म एक ऐसे आधार पर आधारित है जो कि दिलचस्प है, लेकिन बीच-बीच में एक खिंचाव जैसा महसूस होता है और साथ ही बहुत महत्वाकांक्षी भी लगता है। बॉलीवुड की तरफ से हंगामा की तरफ से लिखते हुए फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया गया और इसके दिलचस्प होने और फिर जो है क्लाइमेक्स को अच्छी तरह से जो है निष्पादित करने की प्रशंसा की, लेकिन कथानक और वीएफएक्स की आलोचना भी किया गया है फिल्म के अंदर। और दोस्तों फिल्म फेयर के देवेश शर्मा ने फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है, फिल्म akshay kumar के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आई। उन्होंने एक गीकी जो है एक आदमी को एकेडमिक बनने की पूरी कोशिश की है और अपनी जो है भूमिका को बहुत कम निभाया है। द क्वीन की तरफ से जो है प्रत्यक्ष मिश्रा ने फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है, राम सेतु मुख्य रूप से स्क्रिप्ट और उसके उपचार की जो है फिल्म के अंदर घटियाता के कारण जो है निराश किया गया है। पिंक विला के हिमेश मांकड़ ने फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु एक बुरी फिल्म नहीं है लेकिन ये अच्छी भी नहीं है। ये कहीं ना कहीं बीच की फिल्म है जो कि विषय के कुछ लोग होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि फिल्म के निर्देशक ने प्राकृतिक जो है शक्तियों के विरोध में विरोध को भी एक जो है यहाँ पे एकीकृत करके अपनी जो है दृष्टि को व्यापक बना दिया था और केवल जो है मानवीय जो है बुराइयों तक ही सीमित रखा गया। टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से रेणुका व्यवहार ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग इन्होंने भी दिया और लिखा है, कुछ अच्छे पीछा करने वाले दृश्यों को छोड़कर राम सेतु फिल्म में कोई भी जो है चिंगारी नहीं है और ये बहुत अधिक उपदेशात्मक है, जो कि न्यूज़ अठारह की तरफ से जो है निषाद थाइवल लिप ने फिल्म को फाइव में से जीरो पॉइंट फाइव स्टार दी और लिखा है कि फिल्म की आलोचना करते हुए लिखा गया है कि फिल्म की कथानक रेखा वीएफएक्स और कहानी कहने की क्षमता को जरूर दिखाता है। दोस्तों दर्शकों के बीच में दर्शकों के बीच जो है मौखिक प्रचार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका और दर्शकों की संख्या कम हो गई इस तरह, और इस प्रकार बॉक्स ऑफिस संग्रह कम हो गया फिल्म का, जो कि भारतीय भारतीय राजनेता जो है सुब्रमण्यम स्वामी ने अगस्त 2022 में कहा था कि उन्होंने सत्या सभरवाल सत्य सभरवाल पर एज यहाँ पे एडवोकेट के माध्यम से सिनेमा अभिनेता akshay kumar पर जो है यहाँ पे भाटिया और उनके एट अन्य लोगों को राम सेतु गाथा को विकृत करने के लिए कानूनी नोटिस भी जारी किया था। इस तरह से मध्य प्रदेश के गृह मंत्री जो है नरोत्तम मिश्रा जी ने फिल्म की प्रशंसा करते हुए कहा कि ये फिल्म राम सेतु पुल के बारे में सच्चाई बताएगी और कहा कि ये मानव निर्मित है और रामायण काल के दौरान जो है बनाया गया था। इसी तरह दोस्तों दिवाली के आसपास जो है छुट्टियों पे और फिर जो है मौसम में रिलीज होने का कोई भी कारण व्यापार विश्लेषकों की बॉक्स ऑफिस पर अच्छी जो है शुरुआत की उम्मीद के साथ जो है राम सेतु फिर जो है सिनेमाघरों में रिलीज हुई। वहीं इस फिल्म ने अजय देवगन के साथ अभिनीत की गई thank you thank God movie के साथ जो है पार्टी सफर की, जो कि उस दिन रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस संग्रह में वो जो हिस्सेदारी हासिल करने में असफल सफल रही फिल्म ने। और अपने पहले प्रदर्शन के दौरान जो है फिल्म जो दिवाली के दिन और फिर जो है दिवाली के बाद रिलीज हुई थी, वहीं पे त्यौहारिक जो है सीजन की छुट्टियों का फ़ायदा इस मूवीज़ ने बहुत ही ज़्यादा उठाया था। हालांकि संग्रह जो है विश्लेषकों की उम्मीदों से कम रहा। फिल्म ने अपने जो है पहले दिन घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 15 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन किया। दूसरे दिन फिर 11 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन इस फिल्म ने किया। तो कहीं ना कहीं फिल्म का बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट भी ज़्यादा खास नहीं रहा और ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई है 2022 में। दोस्तों इस फिल्म की कथानक भी बहुत ही लंबी है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लंबी कहानी भी अब दर्शकों को बहुत ज़्यादा बोरिंग करने लग गया है। इस तरह की फिल्मों में ज़्यादा लंबी कहानी को लोग अब ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं। जैसे कि दोस्तों फिल्म में जो दिखाया गया है वो कहानी रियल है या फिर झूठी है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और इसी के साथ दोस्तों जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब भी दोस्तों दर्शकों में एक अलग ही किस्म का क्रेज़ देखने को मिला था। और लेकिन साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के ऊपर भी बवाल मचा था, क्योंकि इस फिल्म की कहानी कहीं ना कहीं दोस्तों हिंदू धर्म से रिलेटिव थी, इसके वजह से फिल्म के ऊपर चर्चा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के अंदर बताई गई कहानी के ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा सवाल उठाया गया था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हुई थी फिल्म के अंदर जिसको लेकर akshay kumar के ऊपर भी बवाल खड़ा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के हीरो akshay kumar के स्टारडम पर भी सवाल किया गया, क्या वो सिर्फ इसी तरह का फिल्में लेकर आते रहेंगे। इससे पहले दोस्तों ओ माय गॉड फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी, जिसमें akshay kumar ने हिंदू धर्म के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा नकेल कसी थी। और साथ ही साथ दोस्तों अब 2022 के अंदर ये फिल्म रिलीज हुई थी राम सेतु, जिसमें इन्होंने भगवान राम के ऊपर बताई गई कहानी को इन्होंने दोहराया। फिल्म के अंदर जो घटनाएं थी उसके बारे में कुछ न कुछ तो बात कही है, जिसको लेकर बवाल छिड़ा था। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों का खुलासा करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी किए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल AK Movie Facts को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से चला जाए। तो चलिए दोस्तों अब हम ऐसे विस्तार में बात कर लेते हैं राम सेतु फिल्म के बारे में। दोस्तों बात करें इस फिल्म के रिलीज डेट के बारे में तो इस फिल्म को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया। वहीं पे दोस्तों फिल्म के रनिंग टाइम के बारे में हम बात करें तो इस फिल्म का टाइमिंग जो है 143 मिनट की रखी गई थी। वहीं दोस्तों फिल्म के बजट के ऊपर बात की जाए तो इस पूरी फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च हुआ था। और इसी के साथ बात करें फिल्म की बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट के बारे में तो दोस्तों इस मूवीज़ ने ओवरऑल बानवे करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इस मूवीज़ ने तकरीबन 20 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान किया। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस के ऊपर। और वहीं दोस्तों फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म को प्राइम वीडियो में रखा गया है। वहीं पे दोस्तों केबब गोड फिल्म द्वारा फिल्म को बनाया गया। साथ ही साथ दोस्तों लाइका प्रोडक्शन और फिर जो है एम्बेडेसिया एंटरटेनमेंट और फिर महावीर जैन फिल्म द्वारा इस मूवीज़ को बनाया गया। वहीं दोस्तों फिल्म के अधिकार भी आपको जी स्टूडियो पर देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फिल्म आपको प्राइम वीडियो में और जी स्टूडियो पर भी देखने को ये मूवी मिल जाती है। फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर akshay kumar, Jacqueline Fernandez, उनके अलावा नुसरत भरूचा और फिर जो है सत्यदेव ने फिल्म में अभिनय किया। बात करें फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो अभिषेक शर्मा जी ने फिल्म को डायरेक्ट किया है। वहीं दोस्तों कहानी लेखक के बारे में हम बात करें तो अभिषेक शर्मा जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया। उनके साथ ही अभिषेक शर्मा और फिर जो है चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया है, जो कि दोस्तों कहानी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी रिलीज होने के बाद।
वहीं दोस्तों फिल्म की घोषणा के ऊपर बात करें तो इस फिल्म की घोषणा नवंबर के महीने 2020 में फिल्म के बारे में बताया गया था। वही दोस्तों जिसकी प्रमुख फोटोग्राफी 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई थी। साथ ही कोविड 19 महामारी के बीच उत्पादन को असफलताओं और फिर जो है देरी का सामना करना पड़ा। इसकी वजह से फिल्मांकन अक्टूबर 2021 में फिर से शुरू हुआ और जनवरी 2022 में ऊटी, गुजरात, दमन और दीव, मालदीव और फिर मुंबई के पास इस फिल्म को शूट किया गया। इसी के साथ दोस्तों राम सेतु को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान नाटकीय रूप से फिल्म को रिलीज किया गया था और इससे आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पे तिरानवे करोड़ की कमाई की, लेकिन ये फिल्म अपने 110 करोड़ के बजट की भरपाई करने में इस मूवीज ने विफलता दिखाई है। वहीं दोस्तों फिल्म के ढलान के ऊपर बात करें, फिल्म की उत्पादन प्रोडक्शन के ऊपर बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के लिए सबसे पहले द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की तरफ से दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के निर्देशक अभिषेक शर्मा जी 2007 से एक प्लॉट एक प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे थे। जब दोस्तों उन्हें राम सेतु से जुड़े एक अदालती मामले के बारे में पता चला, तब जाकर ये फिल्म akshay kumar की मां अरुणा भाटिया और फिर विक्रम मल्होत्रा द्वारा akshay kumar की केप अप गुड फिल्म द्वारा, उसी के साथ दोस्तों एम्बदेसिया एंटरटेनमेंट द्वारा लाइका प्रोडक्शंस और फिर जो है अमेजन प्राइम वीडियो की प्रोडक्शन कंपनियों के तहत सह निर्मित इस फिल्म को किया गया है, जो कि दोस्तों ये भारत में अमेजोन का पहला बॉलीवुड प्रोडक्शन है बताया गया। वहीं अरुणा भाटिया का सितंबर 2021 में निधन हो गया था। इसकी वजह से चंद्र प्रकाश द्विवेदी को रचनात्मक निर्माता के रूप में साइन किया गया था। akshay kumar ने फिल्म को अतीत, वर्तमान और फिर जो है भविष्य की पीढ़ियों के बीच एक पुल के रूप में वर्णित किया, जो कि अम्बुदतिया एंटरटेनमेंट के सीईओ सह निर्माता विक्रम मल्होत्रा ने फिल्म को तथ्यों, विज्ञान और ऐतिहासिक जो है विरासत पर बनी कहानी के बारे में बताया। जो कि आपको बता दें फिल्म टीम ने dating the era of Lord Ram 2004 और फिर जो पुस्तक के साथ साथ जो है फिल्म का पूरा तत्व और अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञों से परामर्श लिया था फिल्म को बनाने में। ये सब कुछ सेट होने के बाद मार्च 2021 की शुरुआत में मीडिया रिपोर्ट ने पुष्टि किया था कि जैकलिन फर्नांडिस और नुसरत भरूचा को akshay kumar के साथ इस फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया है। जून के महीने 2021 में सत्यदेव कंचना ने खुलासा किया था कि ये हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म का हिस्सा होने के लिए तैयार है, जो कि फिल्म की आधिकारिक घोषणा 14 नवंबर 2020 को दिवाली के मौके पर की गई थी और सितंबर 2020 की पिछली रिपोर्ट में सुझाव दिया गया था कि फिल्म की शूटिंग अयोध्या और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों के औसत बुद्ध नागर जिले में किया जाएगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म के लिए प्रस्तावित फिल्म सिटी में होगी बताया गया, जो कि 18 मार्च 2021 को अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर में टीम द्वारा पूजा समारोह के बाद मुहूर्त शॉट आयोजित किया गया था, लेकिन दोस्तों वहां पर लोगों की एक बड़ी जो है अनियंत्रित भीड़ के कारण मुख्य अभिनेताओं द्वारा अयोध्या में राम की पैड़ी घाट की एक योजनाबद्ध यात्रा रद्द कर दी गई थी। उसी वक्त दोस्तों कोविड नाइन्टीन का भी चर्चा चल रहा था। प्रिंसिपल फोटोग्राफी के वक्त 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई, जो कि मध्य द्वीप पर एक विशाल सेट का निर्माण किया जा चुका था, जहां पे शूटिंग 5 अप्रैल को शुरू होने वाली थी। हालांकि दोस्तों 4 अप्रैल को कोविड नाइन्टीन के लिए सकारात्मक परीक्षण किया गया था और दोस्तों एक दिन बाद 5 अप्रैल को फिल्मांकन दल के 45 सदस्यों ने सकारात्मक परीक्षण किया, जिसके कारण फिल्मांकन अनिश्चित काल के लिए रोक दिया गया, जिसकी वजह से सह निर्माता मल्होत्रा ने रिपोर्टों का खंडन किया। वहीं पे रिपोर्टरों का दावा किया गया था कि वो बिल्कुल गलत है इस चीज़ में और तथ्यों को पूरी तरह से गलत तरीकों से पेश किया गया है। और कहा गया था कि एक वहीं पे कहा गया था कि एक ऑफ लोकेशंस पर जो है परीक्षण स्थल पर सकारात्मक परीक्षण करने वाले 25 लोगों को हटा दिया गया था, जो कि लोग फिल्मांकन दल का हिस्सा बनने के योग्य थे। इसी के साथ दोस्तों उसी समय जो है महाराष्ट्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर के प्रसार को रोकने के लिए तालाबंदी लगा दी थी और इसके साथ ही कई करोड़ सदस्यों के सकारात्मक जो है परीक्षण के कारण फिल्म निर्माताओं को मुंबई शेड्यूल रद्द करना पड़ा था और मध्यद्वीप पर सेट को ध्वस्त भी कर दिया गया था। इसके बाद ही akshay kumar अपनी अन्य फिल्मों पर काम करने चले गए, जिनमें बता दें रक्षाबंधन फिल्म शामिल, शामिल थी, कठपुतली फिल्म शामिल थी, जिसका लंदन में 2 महीनों का लंबा शेड्यूल रखा गया था, जो कि राम सेतु की शूटिंग पर लौटने से पहले अक्टूबर में इन दोनों फिल्मों को इन्होंने निपटा दिया था, शूटिंग करके ख़त्म कर दिया था। उसके बाद विस-, विस्तार से काम करने के लिए राम सेतु फिल्म के ऊपर वापस चले आए, जो कि दोस्तों पहले की रिपोर्ट में संकेत दिया गया था कि फिल्मांकन सितंबर 2021 में फिर से शुरू होगा। हालांकि ये केवल अक्टूबर 2021 के मध्य में ऊटी में एक शेड्यूल के साथ शुरू हुआ। प्रमुख पानी के नीचे के एक्शन से दृश्य, साथ ही साथ समुद्री शूटिंग और चर्मोदकर्ष की शूटिंग जो है श्रीलंका में की जानी थी, जो कि श्रीलंका में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ये संभव नहीं था, जिससे फिल्मांकन टीम के लिए यहाँ पे संगरोध प्रतिबंधों के तहत यात्रा करना मुश्किल हो गया, जो कि फिल्म निर्माताओं ने केरल और गुजरात में यहाँ पे वैकल्पिक स्थान की तलाश की। केरल में कोविड के बढ़ते मामलों के कारण इसका चयन नहीं किया गया वहाँ पर, और अंत में शूटिंग के लिए दमन और दीव को चुना गया था।
जो कि कुछ दृश्य मुंबई में भी फिल्माए गए और दृश्य पूरे किए गए वहीं पर। 5 दिसंबर तक जो है दीव में शूटिंग पूरी हो चुकी थी, जो 31 जनवरी 2022 को कुमार ने शूटिंग पूरी की और वहीं पे पानी के नीचे के दृश्यों के लिए एक वास्तविक जो है यहाँ पे 100 शूट का उपयोग करने की योजना बनाई गई थी। हालांकि इसे पहनने और इसमें जो है शूटिंग करने की चुनौतियों के कारण टीम ने एक प्रतिकृत का विकल्प चुना और आपको बता दें 150 करोड़ से लेकर यूएस में कन्वर्ट करते हैं तो 19 मिलियन की लागत से बनाई गई थी। वहीं फिल्म का बजट 85 करोड़ बताया गया था पहले। अब इन सब चीज़ों के बाद अप्रैल 2022 के एंडिंग में फिल्म निर्माता ने akshay kumar के साथ उनके अलावा सत्यदेव और फिर जो है फर्नांडिस को दर्शाते हुए एक पोस्टर जारी किया, जो कि पोस्टर जो कि वायरल हो गया था। जल्दी सोशल मीडिया पर मीम्स के रूप में साइबर ट्रोलिंग का शिकार हो गया। वही क्योंकि दोस्तों akshay kumar एक जलती हुई जो है मशाल पकड़े हुए दिखाई दे रहे थे इस पोस्टर में, जबकि जैकलिन फर्नांडिस एक शक्तिशाली टॉर्च की रोशनी पकड़े हुए दिखाई दे रही थी। इसी के साथ आपको बता दें अक्टूबर में फिल्म निर्माता ने एक मोबाइल गेम जारी किया, जिसमें फिल्म के मुख्य पात्र डॉक्टर आर्यन और फिर जो है कुल श्रेष्ठ शंड्रा इसमें शामिल हुए। दोस्तों जून 2022 में ऐसी रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें जो है दावा किया गया था कि राम सेतु नाटकीय रिलीज के बजाय जो है ओटीटी रिलीज होगी ये फिल्म। कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि ये akshay kumar की पिछली फिल्मों सम्राट पृथ्वीराज 2022 और फिर जो है बच्चन पांडे फिल्म 2022 के खराब जो है प्रदर्शन के कारण था। वहीं फिल्म निर्माताओं ने इन खबरों को अप्रामाणिक बताते हुए स्पष्ट किया था कि फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी और ये फिल्म 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान रिलीज होगी, ये भी बताया गया था। अब दोस्तों फिल्म की कहानी के ऊपर बहुत सारी बातें भी छिड़ी हुई थी। बात करें फिल्म के रिस्पॉन्स के बारे में, रिव्यू रेटिंग के बारे में, तो राम सेतु फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली थी, क्योंकि दोस्तों समीक्षा एग्रीगेटर रोटन टमाटोज पर फिल्म को 10 समीक्षकों के आधार पर 20 की अनुमोद रेटिंग इस फिल्म को मिला हुआ है, जो कि द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को 5 में से सिर्फ 1.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है फिल्म के बारे में कि ये फिल्म एक पैदल यात्रियों का अनुभव कहा जा सकता है जो कि केवल अपना संदेश घर घर पहुंचाने में रुचि रखती है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से बताया गया है। इसी के साथ दोस्तों फर्स्ट पोस्ट की तरफ से अन्ना एम एम वेटिकेट ने इस फिल्म को रिव्यू किया। इन्होंने हिंदुत्व परियोजना के बारे में फिल्म के बारे में कहा, ये देखते हुए कि निर्देशक ने akshay kumar के चरित्र को एक गैर वानित्व नास्तिक से सोशल मीडिया जो है प्रचार में बदलने के लिए इस स्क्रिप्ट ने कोई भी विश्वसनीय प्रगति नहीं छोड़ी है और ये करके जो है तथ्य और कल्पना के बीच के अंतर को स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया। फिर उन्होंने कमज़ोर कहानी, शौकिया और फिर स्पष्ट रूप से इच्छुक जो है बाहुबली की आलोचना की, जो कि फिल्म का दृश्य प्रभाव और कलाकारों के प्रदर्शन से देखने लायक है बताया। लेकिन सत्यदेव की प्रशंसा भी की, जहाँ पे वेटी कैट ने यह भी लिखा है कि ये जो है संभावित जो है विस्फोटक सामग्री से निपटने वाली फिल्म के लिए आश्चर्यजनक रूप से जो है सपाट बैठता है। इसी तरह नम्रता जोशी ने स्क्रीन इंटरनेशनल के लिए समीक्षा करते हुए लिखा, फिल्म के कथानक में कमी है, कल्पना और फिर जो है मौलिकता और फिर रोमांस के बिना एक्शन दृश्य दिखाया गया है। उन्होंने कहा कि फिल्म में हिंदू वर्चस्व को चित्रित किया गया है ज़्यादातर, बल्कि कहानी में छिपाया हुआ इन चीज़ों को और फिर जो है समांतर में हिंदू और फिर जो है पीड़ित है, इसको देखकर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि राम सेतु दक्षिणपंथी बॉलीवुड में एक और जो है प्रचार फिल्म है। इसमें akshay kumar जो है फिल्म के अंदर ध्वजवाहक के रूप में काम करते हुए दिखाई दिए हैं और फिल्म जो है अप्रभावी रही है, ये रिपोर्ट में इनके अपने रिस्पॉन्स में बताया गया है। इस रिव्यू के बाद फर्स्ट पोस्ट में सुभाष के झा ने इस फिल्म के बारे में लिखा है कि ये फिल्म हिंदुत्व विचारधारा पर आधारित है और बाद में जो है खुद को यहाँ पे पौराणिक कथाओं में ढाल लेती है। उन्होंने कहा कि ये फिल्म हिंदुत्व समर्थक किसी भी फिल्म का जो है मजाक उड़ाने और उसे कमज़ोर करने के कमज़ोर करने के यहाँ पे वामपंथियों के बड़े जो है प्रयासों का हिस्सा है। और उन्होंने कहा कि फिल्म को सत्ता समर्थक जो है प्रचार के रूप में समझाना निराधार है। उन्होंने सत्यदेव को छोड़कर बाकी सभी कलाकारों का प्रदर्शन निराश उनको लगा। उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म इंडिया जोन्स जैसे जो है साहसिक कार्य के बजाय जो है यहाँ पे आस्था बनाम अंधविश्वास की बहस पर ध्यान देने के लिए केंद्रित करने के लिए रखी गई थी। अब इस तरह यहाँ पे एनडीटीवी के तरफ से दोस्तों समीक्षा करते हुए सेबल चटर्जी ने इस फिल्म को फाइव में से 1.5 स्टार रेटिंग दी और इन्होंने अपने रेटिंग के बारे में क्या लिखा है चलिए बात करते हैं। इन्होंने लिखा है कि फिल्म भारतीय इतिहास के बारे में ऐसे सिद्धांत प्रस्तुत करती है जो ऐतिहासिक और फिर जो है पौराणिक कथाओं में और कल्पना के बीच की जो है रेखाओं को धुंधला करते हुए वैज्ञानिक और फिर जो है विद्वानों के अध्ययन से सहमत नहीं है। उन्होंने लिखा है कि फिल्म खराब ढंग से लिखी गई है, जो कि घटिया तरीके से इस फिल्म को बनाया गया है और खराब अभिनय भी इस मूवीज़ में किया गया है, जो कि आपको बता दें आदिम दृश्य प्रभाव के साथ एक अनभिज्ञ दल को प्रस्तुत किया गया है और अंत तक राम के अविश्वासों को दंडित करने के लिए एक संदेश प्रस्तुत करती है ये फिल्म।
इसी तरह बता दें दी प्रिंट के लिए समीक्षा करते हुए टीना दास ने इस फिल्म को 5 में से 2.5 स्टार रेटिंग इन्होंने इस मूवीज़ को दिया है। और दोस्तों इन्होंने लिखा है कि फिल्म दर्शकों को ये समझाने की कोशिश करती है कि हिंदू धर्म और सामान्य रूप से धर्म उन्हें मुक्ति दिला सकती है। उन्होंने इंडिया जोन्स की तरफ से और फिर नेशनल जो है ट्रेंजर के नायकों की नकल करने की पूरी कोशिश के बावजूद akshay kumar के प्रदर्शन को असंबद्ध बताया गया। उन्होंने लिखा है कि फिल्म में ऐतिहासिक और मिथन के साथ साथ जो हिंदुत्व विचारधाराओं को भी शामिल किया गया है और इसी तरह दृश्य प्रभाव और सीजीआई एनिमेशन को दोषपूर्ण बताया गया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई इन बारीकियों को नज़रअंदाज करने में कामयाब हो जाए तो फिल्म रोमांचकारी होगी। जो कि स्क्रॉल इन में नंदिनी रामनाथ ने राम सेतु की आलोचना करते हुए इसे दृश्य प्रभाव के साथ जो है व्हाट्सअप फॉरवर्ड बताया। उन्होंने लिखा है कि उस कथा में तर्क या फिर जो है बुनियादी सामान्य ज्ञान के लिए कोई भी गुंजाइश नहीं है, जो इस बात पर जोर देती है कि धार्मिक विश्वास को यहीं पे धर्मनिरपेक्ष ज्ञान से ऊपर खा जाना चाहिए। उन्होंने कथानक और कलाकारों के प्रदर्शन में भी कमी पाई और फिर बताया है द हिंदू के तरफ से अनुज कुमार ने कि ये कहते हुए फिल्म की आलोचना की कि ये एक जो है सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार के सांस्कृतिक और फिर घोषणा पत्र के समान लगता है इस मूवीज़ की कहानी। उन्होंने फिल्म की तुलना करते हुए विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित की गई द कश्मीर फाइल फिल्म 2022 से की, जहां दोनों फिल्मों में हिंदू समाज के भीतर उदार और फिर धर्मनिरपेक्ष मूल्यों को एक खतरे के रूप में दर्शाया गया है, जिससे दोस्तों निपटने की ज़रूरत है। दोनों फिल्में बहुसंख्याओं के उत्पीड़न के दृष्टिकोण को और दृष्टिकोण से लिखी गई थी और हिंदुओं को यहाँ पे उपदेश भी दिया गया है फिल्म के माध्यम से। इसी तरह दोस्तों अभिमन्यु माथुर जी ने हिंदुस्तान टाइम्स के लिए समीक्षा करते हुए पाया कि फिल्म मज़ेदार और रोमांचक है। उन्होंने इस फिल्म की कहानी को रोमांचकारी बताया है। उन्होंने लिखा है कि पानी के अंदर का फिल्मांकन बीबीसी की तरफ से प्रकृति और फिर जो है चित्र की तरफ से द ब्लू प्लेनेट की याद दिलाती है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि पूरी कास्ट का उद्देश्य कथानक में शामिल हुआ दिखाई देता है। शामिल हुआ और फिर जो है शामिल हुए बिना केवल जो है akshay kumar के चरित्र का साथ देना पर यहाँ पे प्रतीत होता है कि हालांकि उन्होंने परवेश कारण और फिर जो है सत्यदेव की प्रशंसा की, जो कि उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म ने akshay kumar को उनकी हालिया फिल्मों की तुलना में अलग प्रदर्शन करने का मौका दिया है इस फिल्म में। इसी तरह जिसने मोशन पिक्चर्स के रूप में छिपी हुई सार्वजनिक सेवा घोषणाओं के रूप में आलोचना की थी, उन्होंने इस वर्ष की हिंदी फिल्मों में बैकग्राउंड स्कोर को सर्वश्रेष्ठ पाया, लेकिन दृश्य प्रभाव और फिर कंप्यूटर जो है ग्राफिक्स को संदिग्ध पाया। उनका मानना था कि जब कोई जो है मेलोड्रामा को नज़रअंदाज करने में कामयाब होता है तो फिल्म मज़ेदार हो जाएगी। इंडिया टुडे के नया रीता मुखर्जी ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु बेहद कमज़ोर लगता है देखने में, साथ ही साथ इसमें बहुत कम या फिर कोई जो सिनेमाई अपील नहीं की गई है। अंत में ये ना तो मज़ेदार है और न ही गंभीर है। जो कि जूम की तरफ से संजीता झुंझुनवाला ने फिल्म को थ्री स्टार रेटिंग देते हुए कहा, फिल्म एक ऐसे आधार पर आधारित है जो कि दिलचस्प है, लेकिन बीच-बीच में एक खिंचाव जैसा महसूस होता है और साथ ही बहुत महत्वाकांक्षी भी लगता है। बॉलीवुड की तरफ से हंगामा की तरफ से लिखते हुए फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया गया और इसके दिलचस्प होने और फिर जो है क्लाइमेक्स को अच्छी तरह से जो है निष्पादित करने की प्रशंसा की, लेकिन कथानक और वीएफएक्स की आलोचना भी किया गया है फिल्म के अंदर। और दोस्तों फिल्म फेयर के देवेश शर्मा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, फिल्म akshay kumar के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आई। उन्होंने एक गीकी जो है एक आदमी को एकेडमिक बनने की पूरी कोशिश की है और अपनी जो है भूमिका को बहुत कम निभाया है। द क्वीन की तरफ से जो है प्रत्यक्ष मिश्रा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, राम सेतु मुख्य रूप से स्क्रिप्ट और उसके उपचार की जो है फिल्म के अंदर घटियाता के कारण जो है निराश किया गया है। पिंक विला के हिमेश मांकड़ ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु एक बुरी फिल्म नहीं है लेकिन ये अच्छी भी नहीं है। ये कहीं ना कहीं बीच की फिल्म है जो कि विषय के कुछ लोग होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि फिल्म के निर्देशक ने प्राकृतिक जो है शक्तियों के विरोध में विरोध को भी एक जो है यहाँ पे एकीकृत करके अपनी जो है दृष्टि को व्यापक बना दिया था और केवल जो है मानवीय जो है बुराइयों तक ही सीमित रखा गया। टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से रेणुका व्यवहार ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग इन्होंने भी दिया और लिखा है, कुछ अच्छे पीछा करने वाले दृश्यों को छोड़कर राम सेतु फिल्म में कोई भी जो है चिंगारी नहीं है और ये बहुत अधिक उपदेशात्मक है। जो कि न्यूज़ अठारह की तरफ से जो है निषाद थाइवल लिप ने फिल्म को फाइव में से जीरो पॉइंट फाइव स्टार दी और लिखा है कि फिल्म की आलोचना करते हुए लिखा गया है कि फिल्म की कथानक रेखा वीएफएक्स और कहानी कहने की क्षमता को जरूर दिखाता है। दोस्तों दर्शकों के बीच में दर्शकों के बीच जो है मौखिक प्रचार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका और दर्शकों की संख्या कम हो गई इस तरह, और इस प्रकार बॉक्स ऑफिस संग्रह कम हो गया फिल्म का। जो कि भारतीय भारतीय राजनेता जो है सुब्रमण्यम स्वामी ने अगस्त 2022 में कहा था कि उन्होंने सत्या सभरवाल सत्य सभरवाल पर एज यहाँ पे एडवोकेट के माध्यम से सिनेमा अभिनेता akshay kumar पर जो है यहाँ पे भाटिया और उनके एट अन्य लोगों को राम सेतु गाथा को विकृत करने के लिए कानूनी नोटिस भी जारी किया था।
इस तरह से मध्य प्रदेश के गृह मंत्री जो है नरोत्तम मिश्रा जी ने फिल्म की प्रशंसा करते हुए कहा कि ये फिल्म राम सेतु पुल के बारे में सच्चाई बताएगी और कहा कि ये मानव निर्मित है और रामायण काल के दौरान जो है बनाया गया था। इसी तरह दोस्तों दिवाली के आसपास जो है छुट्टियों पे और फिर जो है मौसम में रिलीज होने का कोई भी कारण व्यापार विश्लेषकों की बॉक्स ऑफिस पर अच्छी जो है शुरुआत की उम्मीद के साथ जो है राम सेतु फिर जो है सिनेमाघरों में रिलीज हुई। वहीं इस फिल्म ने अजय देवगन के साथ अभिनीत की गई thank you thank God movie के साथ जो है प्रतिस्पर्धा की, जो कि उस दिन रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस संग्रह में वो जो हिस्सेदारी हासिल करने में असफल सफल रही फिल्म ने। और अपने पहले प्रदर्शन के दौरान जो है फिल्म जो दिवाली के दिन और फिर जो है दिवाली के बाद रिलीज हुई थी, वहीं पे त्यौहारिक जो है सीजन की छुट्टियों का फ़ायदा इस मूवीज़ ने बहुत ही ज़्यादा उठाया था। हालांकि संग्रह जो है विश्लेषकों की उम्मीदों से कम रहा। फिल्म ने अपने जो है पहले दिन घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 15 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन किया। दूसरे दिन फिर 11 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन इस फिल्म ने किया। तो कहीं ना कहीं फिल्म का बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट भी ज़्यादा खास नहीं रहा और ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई है 2022 में। दोस्तों इस फिल्म की कथानक भी बहुत ही लंबी है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लंबी कहानी भी अब दर्शकों को बहुत ज़्यादा बोरिंग करने लग गया है। इस तरह की फिल्मों में ज़्यादा लंबी कहानी को लोग अब ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं। जैसे कि दोस्तों फिल्म में जो दिखाया गया है वो कहानी रियल है या फिर झूठी है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और इसी के साथ दोस्तों जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब भी दोस्तों दर्शकों में एक अलग ही किस्म का क्रेज़ देखने को मिला था। और लेकिन साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के ऊपर भी बवाल मचा था, क्योंकि इस फिल्म की कहानी कहीं ना कहीं दोस्तों हिंदू धर्म से रिलेटिव थी, इसके वजह से फिल्म के ऊपर चर्चा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के अंदर बताई गई कहानी के ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा सवाल उठाया गया था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हुई थी फिल्म के अंदर जिसको लेकर akshay kumar के ऊपर भी बवाल खड़ा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के हीरो akshay kumar के स्टारडम पर भी सवाल किया गया, क्या वो सिर्फ इसी तरह का फिल्में लेकर आते रहेंगे। इससे पहले दोस्तों ओ माई गॉड फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी, जिसमें akshay kumar ने हिंदू धर्म के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा नकेल कसी थी। और साथ ही साथ दोस्तों अब 2022 के अंदर ये फिल्म रिलीज हुई थी राम सेतु, जिसमें इन्होंने भगवान राम के ऊपर बताई गई कहानी को इन्होंने दोहराया। फिल्म के अंदर जो घटनाएं थी उसके बारे में कुछ न कुछ तो बात कही है, जिसको लेकर बवाल छिड़ा था। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों का खुलासा करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी किए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल AK Movie Facts को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से चला जाए। तो चलिए दोस्तों अब हम ऐसे विस्तार में बात कर लेते हैं राम सेतु फिल्म के बारे में। दोस्तों बात करें इस फिल्म के रिलीज डेट के बारे में तो इस फिल्म को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया। वहीं पे दोस्तों फिल्म के रनिंग टाइम के बारे में हम बात करें तो इस फिल्म का टाइमिंग जो है एक सौ मिनट की रखी गई थी। वहीं दोस्तों फिल्म की बजट के ऊपर बात की जाए तो इस पूरी फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च हुआ था। और इसी के साथ बात करें फिल्म की बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट के बारे में तो दोस्तों इस मूवीज़ ने ओवरऑल बानवे करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इस मूवीज़ ने तकरीबन 20 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान किया। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस के ऊपर। और वहीं दोस्तों फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म को प्राइम वीडियो में रखा गया है। वहीं पे दोस्तों केबब गुड फिल्म द्वारा फिल्म को बनाया गया। साथ ही साथ दोस्तों लाइका प्रोडक्शन और फिर जो है एम्बेडेसिया एंटरटेनमेंट और फिर महावीर जैन फिल्म द्वारा इस मूवीज़ को बनाया गया। वहीं दोस्तों फिल्म के अधिकार भी आपको जी स्टूडियो पर देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फिल्म आपको प्राइम वीडियो में और जी स्टूडियो पर भी देखने को ये मूवी मिल जाती है। फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर akshay kumar, Jacqueline Fernandez, उनके अलावा नुसरत भरूचा और फिर जो है सत्यदेव ने फिल्म में अभिनय किया। बात करें फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो अभिषेक शर्मा जी ने फिल्म को डायरेक्ट किया है। वहीं दोस्तों कहानी लेखक के बारे में हम बात करें तो अभिषेक शर्मा जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया। उनके साथ ही अभिषेक शर्मा और फिर जो है चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया है, जो कि दोस्तों कहानी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी रिलीज होने के बाद। वहीं दोस्तों फिल्म की घोषणा के ऊपर बात करें तो इस फिल्म की घोषणा नवंबर के महीने 2020 में फिल्म के बारे में बताया गया था। वहीं दोस्तों जिसकी प्रमुख फोटोग्राफी 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई थी। साथ ही कोविड 19 महामारी के बीच उत्पादन को असफलताओं और फिर जो है देरी का सामना करना पड़ा। इसकी वजह से फिल्मांकन अक्टूबर 2021 में फिर से शुरू हुआ और जनवरी 2022 में ऊटी, गुजरात, दमन और दीव, मालदीव और फिर मुंबई के पास इस फिल्म को शूट किया गया। इसी के साथ दोस्तों राम सेतु को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान नाटकीय रूप से फिल्म को रिलीज किया गया था और इससे आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पे तिरानवे करोड़ की कमाई की, लेकिन ये फिल्म अपने 110 करोड़ के बजट की भरपाई करने में इस मूवीज ने विफलता दिखाई है। वहीं दोस्तों फिल्म के ढलान के ऊपर बात करें, फिल्म की उत्पादन प्रोडक्शन के ऊपर बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के लिए सबसे पहले द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की तरफ से दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के निर्देशक अभिषेक शर्मा जी 2007 से एक प्लॉट एक प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे थे। जब दोस्तों उन्हें राम सेतु से जुड़े एक अदालती मामले के बारे में पता चला, तब जाकर ये फिल्म akshay kumar की मां अरुणा भाटिया और फिर विक्रम मल्होत्रा द्वारा akshay kumar की केप अप गुड फिल्म द्वारा, उसी के साथ दोस्तों एम्बदेसिया एंटरटेनमेंट द्वारा लाइका प्रोडक्शंस और फिर जो है अमेजन प्राइम वीडियो की प्रोडक्शन कंपनियों के तहत सह निर्मित इस फिल्म को किया गया है।
जो कि दोस्तों ये भारत में अमेज़न का पहला बॉलीवुड प्रोडक्शन है बताया गया। वहीं अरुणा भाटिया का सितंबर 2021 में निधन हो गया था, इसकी वजह से चंद्र प्रकाश द्विवेदी को रचनात्मक निर्माता के रूप में साइन किया गया था। akshay kumar ने फिल्म को अतीत, वर्तमान और फिर जो है भविष्य की पीढ़ियों के बीच एक पुल के रूप में वर्णित किया, जो कि अम्बुदतिया एंटरटेनमेंट के सीईओ सह निर्माता विक्रम मल्होत्रा ने फिल्म को तथ्यों, विज्ञान और ऐतिहासिक जो है विरासत पर बनी कहानी के बारे में बताया। जो कि आपको बता दें फिल्म टीम ने dating the era of Lord Ram 2004 और फिर जो पुस्तक के साथ साथ जो है फिल्म का पूरा तत्व और अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञों से परामर्श लिया था फिल्म को बनाने में। ये सब कुछ सेट होने के बाद मार्च 2021 की शुरुआत में मीडिया रिपोर्ट ने पुष्टि किया था कि जैकलिन फर्नांडिस और नुसरत भरूचा को akshay kumar के साथ इस फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया है। जून के महीने 2021 में सत्यदेव कंचना ने खुलासा किया था कि ये हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म का हिस्सा होने के लिए तैयार है, जो कि फिल्म की आधिकारिक घोषणा 14 नवंबर 2020 को दिवाली के मौके पर की गई थी और सितंबर 2020 की पिछली रिपोर्ट में सुझाव दिया गया था कि फिल्म की शूटिंग अयोध्या और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों के औसत बुद्ध नागर जिले में किया जाएगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म के लिए प्रस्तावित फिल्म सिटी में होगी बताया गया, जो कि 18 मार्च 2021 को अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर में टीम द्वारा पूजा समारोह के बाद मुहूर्त शॉट आयोजित किया गया था। लेकिन दोस्तों वहां पर लोगों की एक बड़ी जो है अनियंत्रित भीड़ के कारण मुख्य अभिनेताओं द्वारा अयोध्या में राम की पैड़ी घाट की एक योजनाबद्ध यात्रा रद्द कर दी गई थी। उसी वक्त दोस्तों कोविड नाइन्टीन का भी चर्चा चल रहा था। प्रिंसिपल फोटोग्राफी के वक्त 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई, जो कि मध्य द्वीप पर एक विशाल सेट का निर्माण किया जा चुका था, जहां पे शूटिंग 5 अप्रैल को शुरू होने वाली थी। हालांकि दोस्तों 4 अप्रैल को कोविड नाइन्टीन के लिए सकारात्मक परीक्षण किया गया था और दोस्तों एक दिन बाद 5 अप्रैल को फिल्मांकन दल के 45 सदस्यों ने सकारात्मक परीक्षण किया, जिसके कारण फिल्मांकन अनिश्चित काल के लिए रोक दिया गया, जिसकी वजह से सह निर्माता मल्होत्रा ने रिपोर्टों का खंडन किया। वहीं पे रिपोर्टरों का दावा किया गया था कि वो बिल्कुल गलत है इस चीज़ में और तथ्यों को पूरी तरह से गलत तरीकों से पेश किया गया है। और कहा गया था कि एक वहीं पे कहा गया था कि एक ऑफ लोकेशंस पर जो है परीक्षण स्थल पर सकारात्मक परीक्षण करने वाले 25 लोगों को हटा दिया गया था, जो कि लोग फिल्मांकन दल का हिस्सा बनने के योग्य थे।
इसी के साथ दोस्तों उसी समय जो है महाराष्ट्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर के प्रसार को रोकने के लिए तालाबंदी लगा दी थी और इसके साथ ही कई करोड़ सदस्यों के सकारात्मक जो है परीक्षण के कारण फिल्म निर्माताओं को मुंबई शेड्यूल रद्द करना पड़ा था और मालदीव पर सेट को ध्वस्त भी कर दिया गया था। इसके बाद ही akshay kumar अपनी अन्य फिल्मों पर काम करने चले गए, जिनमें बता दें रक्षाबंधन फिल्म शामिल, शामिल थी, कठपुतली फिल्म शामिल थी, जिसका लंदन में दो महीनों का लंबा शेड्यूल रखा गया था, जो कि राम सेतु की शूटिंग पर लौटने से पहले अक्टूबर में इन दोनों फिल्मों को इन्होंने निपटा दिया था, शूटिंग करके ख़त्म कर दिया था। उसके बाद विस-, विस्तार से काम करने के लिए राम सेतु फिल्म के ऊपर वापस चले आए, जो कि दोस्तों पहले की रिपोर्ट में संकेत दिया गया था कि फिल्मांकन सितंबर 2021 में फिर से शुरू होगा। हालांकि ये केवल अक्टूबर 2021 के मध्य में ऊटी में एक शेड्यूल के साथ शुरू हुआ। प्रमुख पानी के नीचे के एक्शन से दृश्य, साथ ही साथ समुद्री शूटिंग और चर्मोदकर्ष की शूटिंग जो है श्रीलंका में की जानी थी, जो कि श्रीलंका में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ये संभव नहीं था, जिससे फिल्मांकन टीम के लिए यहाँ पे संगरोध प्रतिबंधों के तहत यात्रा करना मुश्किल हो गया, जो कि फिल्म निर्माताओं ने केरल और गुजरात में यहाँ पे वैकल्पिक स्थान की तलाश की। केरल में कोविड के बढ़ते मामलों के कारण इसका चयन नहीं किया गया वहाँ पर, और अंत में शूटिंग के लिए दमन और दीव को चुना गया था, जो कि कुछ दृश्य मुंबई में भी फिल्माए गए और दृश्य पूरे किए गए वहीं पर। 5 दिसंबर तक जो है दीव में शूटिंग पूरी हो चुकी थी, जो 31 जनवरी 2022 को कुमार ने शूटिंग पूरी की और वहीं पे पानी के नीचे के दृश्यों के लिए एक वास्तविक जो है यहाँ पे 100 शूट का उपयोग करने की योजना बनाई गई थी। हालांकि इसे पहनने और इसमें जो है शूटिंग करने की चुनौतियों के कारण टीम ने एक प्रतिकृत का विकल्प चुना और आपको बता दें 150 करोड़ से लेकर यूएस में कन्वर्ट करते हैं तो 19 मिलियन की लागत से बनाई गई थी। वहीं फिल्म का बजट 85 करोड़ बताया गया था पहले। अब इन सब चीज़ों के बाद अप्रैल 2022 के एंडिंग में फिल्म निर्माता ने akshay kumar के साथ उनके अलावा सत्यदेव और फिर जो है फर्नांडिस को दर्शाते हुए एक पोस्टर जारी किया, जो कि पोस्टर जो कि वायरल हो गया था। जल्दी सोशल मीडिया पर मीम्स के रूप में साइबर ट्रोलिंग का शिकार हो गया। वही क्योंकि दोस्तों akshay kumar एक जलती हुई जो है मशाल पकड़े हुए दिखाई दे रहे थे इस पोस्टर में, जबकि जैकलिन फर्नांडिस एक शक्तिशाली टॉर्च की रोशनी पकड़े हुए दिखाई दे रही थी। इसी के साथ आपको बता दें अक्टूबर में फिल्म निर्माता ने एक मोबाइल गेम जारी किया, जिसमें फिल्म के मुख्य पात्र डॉक्टर आर्यन और फिर जो है कुल श्रेष्ठ चंद्रा इसमें शामिल हुए। दोस्तों, जून 2022 में ऐसी रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें जो है दावा किया गया था कि राम सेतु नाटकीय रिलीज के बजाय जो है ओटीटी रिलीज होगी ये फिल्म। कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि ये akshay kumar की पिछली फिल्मों सम्राट पृथ्वीराज 2022 और फिर जो है बच्चन पांडे फिल्म 2022 के खराब जो है प्रदर्शन के कारण था। वहीं फिल्म निर्माताओं ने इन खबरों को अप्रामाणिक बताते हुए स्पष्ट किया था कि फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी और ये फिल्म 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान रिलीज होगी, ये भी बताया गया था। अब दोस्तों, फिल्म की कहानी के ऊपर बहुत सारी बातें भी छिड़ी हुई थी। बात करें फिल्म के रिस्पॉन्स के बारे में, रिव्यू रेटिंग के बारे में, तो राम सेतु फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली थी, क्योंकि दोस्तों समीक्षा एग्रीगेटर रोटन टमाटोज पर फिल्म को 10 समीक्षकों के आधार पर 20 की अनुमोद रेटिंग इस फिल्म को मिला हुआ है, जो कि द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को 5 में से सिर्फ 1.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है फिल्म के बारे में कि ये फिल्म एक पैदल यात्रियों का अनुभव कहा जा सकता है जो कि केवल अपना संदेश घर घर पहुंचाने में रुचि रखती है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से बताया गया है। इसी के साथ दोस्तों फर्स्ट पोस्ट की तरफ से अन्ना एम एम वेटी कैट ने इस फिल्म को रिव्यू किया। इन्होंने हिंदुत्व परियोजना के बारे में फिल्म के बारे में कहा, ये देखते हुए कि निर्देशक ने akshay kumar के चरित्र को एक गैर वानित्व नास्तिक से सोशल मीडिया जो है प्रचार में बदलने के लिए इस स्क्रिप्ट ने कोई भी विश्वसनीय प्रगति नहीं छोड़ी है और ये करके जो है तथ्य और कल्पना के बीच के अंतर को स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया। फिर उन्होंने कमज़ोर कहानी शौकिया और फिर स्पष्ट रूप से इच्छुक जो है बाहुबली की आलोचना की, जो कि फिल्म का दृश्य प्रभाव और कलाकारों के प्रदर्शन से देखने लायक है बताया, लेकिन सत्यदेव की प्रशंसा भी की। जहाँ पे वेटी कैट ने यह भी लिखा है कि ये जो है संभावित जो है विस्फोटक सामग्री से निपटने वाली फिल्म के लिए आश्चर्यजनक रूप से जो है सपाट बैठता है। इसी तरह नम्रता जोशी ने स्क्रीन इंटरनेशनल के लिए समीक्षा करते हुए लिखा, फिल्म के कथानक में कमी है, कल्पना और फिर जो है मौलिकता और फिर रोमांस के बिना एक्शन दृश्य दिखाया गया है। उन्होंने कहा कि फिल्म में हिंदू वर्चस्व को चित्रित किया गया है ज़्यादातर, बल्कि कहानी में छिपाया हुआ इन चीज़ों को और फिर जो है समांतर में हिंदू और फिर जो है पीड़ित है, इसको देखकर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि राम सेतु दक्षिणपंथी बॉलीवुड में एक और जो है प्रचार फिल्म है। इसमें akshay kumar जो है फिल्म के अंदर ध्वजवाहक के रूप में काम करते हुए दिखाई दिए हैं और फिल्म जो है अप्रभावी रही है, ये रिपोर्ट में इनके अपने रिस्पॉन्स में बताया गया है।
इस रिव्यू के बाद फर्स्ट पोस्ट में सुभाष के झा ने इस फिल्म के बारे में लिखा है कि ये फिल्म हिंदुत्व विचारधारा पर आधारित है और बाद में जो है खुद को यहाँ पे पौराणिक कथाओं में ढाल लेती है। उन्होंने कहा कि ये फिल्म हिंदुत्व समर्थक किसी भी फिल्म का जो है मजाक उड़ाने और उसे कमज़ोर करने के कमज़ोर करने के यहाँ पे वामपंथियों के बड़े जो है प्रयासों का हिस्सा है। और उन्होंने कहा कि फिल्म को सत्ता समर्थक जो है प्रचार के रूप में समझाना निराधार है। उन्होंने सत्यदेव को छोड़कर बाकी सभी कलाकारों का प्रदर्शन निराश उनको लगा। उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म इंडिया जोन्स जैसे जो है साहसिक कार्य के बजाय जो है यहाँ पे आस्था बनाम अंधविश्वास की बहस पर ध्यान देने के लिए केंद्रित करने के लिए रखी गई थी। अब इस तरह यहाँ पे एनडीटीवी के तरफ से दोस्तों समीक्षा करते हुए सेबल चटर्जी ने इस फिल्म को फाइव में से 1.5 स्टार रेटिंग दी और इन्होंने अपने रेटिंग के बारे में क्या लिखा है चलिए बात करते हैं। इन्होंने लिखा है कि फिल्म भारतीय इतिहास के बारे में ऐसे सिद्धांत प्रस्तुत करती है जो ऐतिहासिक और फिर जो है पौराणिक कथाओं में और कल्पना के बीच की जो है रेखाओं को धुंधला करते हुए वैज्ञानिक और फिर जो है विद्वानों के अध्ययन से सहमत नहीं है। उन्होंने लिखा है कि फिल्म खराब ढंग से लिखी गई है, जो कि घटिया तरीके से इस फिल्म को बनाया गया है और ख़राब अभिनय भी इस मूवीज़ में किया गया है, जो कि आपको बता दें आदिम दृश्य प्रभाव के साथ एक अनभिज्ञ दल को प्रस्तुत किया गया है और अंत तक राम के अविश्वासों को दंडित करने के लिए एक संदेश प्रस्तुत करती है ये फिल्म। इसी तरह बता दें दी प्रिंट के लिए समीक्षा करते हुए टीना दास ने इस फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग इन्होंने इस मूवीज़ को दिया है। और दोस्तों इन्होंने लिखा है कि फिल्म दर्शकों को ये समझाने की कोशिश करती है कि हिंदू धर्म और सामान्य रूप से धर्म उन्हें मुक्ति दिला सकती है। उन्होंने इंडिया जोन्स की तरफ से और फिर नेशनल जो है ट्रेंजर के नायकों की नकल करने की पूरी कोशिश के बावजूद akshay kumar के प्रदर्शन को असंबद्ध बताया गया। उन्होंने लिखा है कि फिल्म में ऐतिहासिक और मिथन के साथ साथ जो हिंदुत्व विचारधाराओं को भी शामिल किया गया है। और इसी तरह दृश्य प्रभाव और सीजीआई एनिमेशन को दोषपूर्ण बताया गया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई इन बारीकियों को नज़रअंदाज करने में कामयाब हो जाए तो फिल्म रोमांचकारी होगी, जो कि स्क्रॉल इन में नंदिनी रामनाथ ने राम सेतु की आलोचना करते हुए इसे दृश्य प्रभाव के साथ जो है व्हाट्सअप फॉरवर्ड बताया। उन्होंने लिखा है कि उस कथा में तर्क या फिर जो है बुनियादी सामान्य ज्ञान के लिए कोई भी गुंजाइश नहीं है, जो इस बात पर जोर देती है कि धार्मिक विश्वास को यहीं पे धर्मनिरपेक्ष ज्ञान से ऊपर खा जाना चाहिए। उन्होंने कथानक और कलाकारों के प्रदर्शन में भी कमी पाई और फिर बताया है द हिंदू के तरफ से अनुज कुमार ने कि ये कहते हुए फिल्म की आलोचना की कि ये एक जो है सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार के सांस्कृतिक और फिर घोषणा पत्र के समान लगता है इस मूवीज़ की कहानी।
उन्होंने फिल्म की तुलना करते हुए विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित की गई द कश्मीर फाइल फिल्म 2022 से की, जहां दोनों फिल्मों में हिंदू समाज के भीतर उदार और फिर धर्मनिरपेक्ष मूल्यों को एक खतरे के रूप में दर्शाया गया है, जिससे दोस्तों निपटने की ज़रूरत है। दोनों फिल्में बहुसंख्याओं के उत्पीड़न के दृष्टिकोण को और दृष्टिकोण से लिखी गई थी और हिंदुओं को यहाँ पे उपदेश भी दिया गया है फिल्म के माध्यम से। इसी तरह दोस्तों अभिमन्यु माथुर जी ने हिंदुस्तान टाइम्स के लिए समीक्षा करते हुए पाया कि फिल्म मज़ेदार और रोमांचक है। उन्होंने इस फिल्म की कहानी को रोमांचकारी बताया है। उन्होंने लिखा है कि पानी के अंदर का फिल्मांकन बीबीसी की तरफ से प्रकृति और फिर जो है चित्र की तरफ से द ब्लू प्लेनेट की याद दिलाती है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि पूरी कास्ट का उद्देश्य कथानक में शामिल हुआ दिखाई देता है। शामिल हुआ और फिर जो है शामिल हुए बिना केवल जो है akshay kumar के चरित्र का साथ देना पर यहाँ पे प्रतीत होता है कि हालांकि उन्होंने परवेश कारण और फिर जो है सत्यदेव की प्रशंसा की, जो कि उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म ने akshay kumar को उनकी हालिया फिल्मों की तुलना में अलग प्रदर्शन करने का मौका दिया है इस फिल्म में। इसी तरह जिसने मोशन पिक्चर्स के रूप में छिपी हुई सार्वजनिक सेवा घोषणाओं के रूप में आलोचना की थी, उन्होंने इस वर्ष की हिंदी फिल्मों में बैकग्राउंड स्कोर को सर्वश्रेष्ठ पाया, लेकिन दृश्य प्रभाव और फिर कंप्यूटर जो है ग्राफिक्स को संदिग्ध पाया। उनका मानना था कि जब कोई जो है मेलोड्रामा को नज़रअंदाज करने में कामयाब होता है तो फिल्म मज़ेदार हो जाएगी। इंडिया टुडे के नया रीता मुखर्जी ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु बेहद कमज़ोर लगता है देखने में, साथ ही साथ इसमें बहुत कम या फिर कोई जो है सिनेमाई अपील नहीं की गई है। अंत में ये ना तो मज़ेदार है और न ही गंभीर है। जो कि जूम की तरफ से संजीता झुंझुनवाला ने फिल्म को थ्री स्टार रेटिंग देते हुए कहा, फिल्म एक ऐसे आधार पर आधारित है जो कि दिलचस्प है, लेकिन बीच-बीच में एक खिंचाव जैसा महसूस होता है और साथ ही बहुत महत्वाकांक्षी भी लगता है। बॉलीवुड की तरफ से हंगामा की तरफ से लिखते हुए फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया गया और इसके दिलचस्प होने और फिर जो है क्लाइमेक्स को अच्छी तरह से जो है निष्पादित करने की प्रशंसा की, लेकिन कथानक और वीएफएक्स की आलोचना भी किया गया है फिल्म के अंदर। और दोस्तों फिल्म फेयर के देवेश शर्मा ने फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है, फिल्म akshay kumar के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आई। उन्होंने एक गीकी जो है एक आदमी को एकेडमिक बनने की पूरी कोशिश की है और अपनी जो है भूमिका को बहुत कम निभाया है। द क्वीन की तरफ से जो है प्रत्यक्ष मिश्रा ने फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है, राम सेतु मुख्य रूप से स्क्रिप्ट और उसके उपचार की जो है फिल्म के अंदर घटियाता के कारण जो है निराश किया गया है। पिंक विला के हिमेश मांकड़ ने फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु एक बुरी फिल्म नहीं है, लेकिन ये अच्छी भी नहीं है। ये कहीं ना कहीं बीच की फिल्म है जो कि विषय के कुछ लोग होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि फिल्म के निर्देशक ने प्राकृतिक जो है शक्तियों के विरोध में विरोध को भी एक जो है यहाँ पे एकीकृत करके अपनी जो है दृष्टि को व्यापक बना दिया था और केवल जो है मानवीय जो है बुराइयों तक ही सीमित रखा गया। टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से रेणुका व्यवहार ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग इन्होंने भी दिया और लिखा है, कुछ अच्छे पीछा करने वाले दृश्यों को छोड़कर राम सेतु फिल्म में कोई भी जो है चिंगारी नहीं है और ये बहुत अधिक उपदेशात्मक है, जो कि न्यूज़ अठारह की तरफ से जो है निषाद थाइवल लिप ने फिल्म को फाइव में से जीरो पॉइंट फाइव स्टार दी और लिखा है कि फिल्म की आलोचना करते हुए लिखा गया है कि फिल्म की कथानक रेखा वीएफएक्स और कहानी कहने की क्षमता को जरूर दिखाता है। दोस्तों दर्शकों के बीच में दर्शकों के बीच जो है मौखिक प्रचार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका और दर्शकों की संख्या कम हो गई इस तरह, और इस प्रकार बॉक्स ऑफिस संग्रह कम हो गया फिल्म का, जो कि भारतीय भारतीय राजनेता जो है सुब्रमण्यम स्वामी ने अगस्त 2022 में कहा था कि उन्होंने सत्या सभरवाल सत्य सभरवाल पर एज यहाँ पे एडवोकेट के माध्यम से सिनेमा अभिनेता akshay kumar पर जो है यहाँ पे भाटिया और उनके एट अन्य लोगों को राम सेतु गाथा को विकृत करने के लिए कानूनी नोटिस भी जारी किया था। इस तरह से मध्य प्रदेश के गृह मंत्री जो है नरोत्तम मिश्रा जी ने फिल्म की प्रशंसा करते हुए कहा कि ये फिल्म राम सेतु पुल के बारे में सच्चाई बताएगी और कहा कि ये मानव निर्मित है और रामायण काल के दौरान जो है बनाया गया था। इसी तरह दोस्तों दिवाली के आसपास जो है छुट्टियों पे और फिर जो है मौसम में रिलीज होने का कोई भी कारण व्यापार विश्लेषकों की बॉक्स ऑफिस पर अच्छी जो है शुरुआत की उम्मीद के साथ जो है राम सेतु फिर जो है सिनेमाघरों में रिलीज हुई। वहीं इस फिल्म ने अजय देवगन के साथ अभिनीत की गई thank you thank God movie के साथ जो है पार्टी सफर की, जो कि उस दिन रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस संग्रह में वो जो हिस्सेदारी हासिल करने में असफल सफल रही फिल्म ने। और अपने पहले प्रदर्शन के दौरान जो है फिल्म जो दिवाली के दिन और फिर जो है दिवाली के बाद रिलीज हुई थी, वहीं पे त्यौहारिक जो है सीजन की छुट्टियों का फ़ायदा इस मूवीज़ ने बहुत ही ज़्यादा उठाया था। हालांकि संग्रह जो है विश्लेषकों की उम्मीदों से कम रहा। फिल्म ने अपने जो है पहले दिन घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 15 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन किया। दूसरे दिन फिर 11 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन इस फिल्म ने किया। तो कहीं ना कहीं फिल्म का बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट भी ज़्यादा खास नहीं रहा और ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई है 2022 में। दोस्तों इस फिल्म की कथानक भी बहुत ही लंबी है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लंबी कहानी भी अब दर्शकों को बहुत ज़्यादा बोरिंग करने लग गया है। इस तरह की फिल्मों में ज़्यादा लंबी कहानी को लोग अब ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं। जैसे कि दोस्तों फिल्म में जो दिखाया गया है वो कहानी रियल है या फिर झूठी है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और इसी के साथ दोस्तों जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब भी दोस्तों दर्शकों में एक अलग ही किस्म का क्रेज़ देखने को मिला था। और लेकिन साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के ऊपर भी बवाल मचा था, क्योंकि इस फिल्म की कहानी कहीं ना कहीं दोस्तों हिंदू धर्म से रिलेटिव थी, इसके वजह से फिल्म के ऊपर चर्चा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के अंदर बताई गई कहानी के ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा सवाल उठाया गया था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हुई थी फिल्म के अंदर जिसको लेकर akshay kumar के ऊपर भी बवाल खड़ा किया गया था। और साथ ही साथ दोस्तों फिल्म के हीरो akshay kumar के स्टारडम पर भी सवाल किया गया, क्या वो सिर्फ इसी तरह का फिल्में लेकर आते रहेंगे। इससे पहले दोस्तों ओ माय गॉड फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी, जिसमें akshay kumar ने हिंदू धर्म के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा नकेल कसी थी। और साथ ही साथ दोस्तों अब 2022 के अंदर ये फिल्म रिलीज हुई थी राम सेतु, जिसमें इन्होंने भगवान राम के ऊपर बताई गई कहानी को इन्होंने दोहराया। फिल्म के अंदर जो घटनाएं थी उसके बारे में कुछ न कुछ तो बात कही है, जिसको लेकर बवाल छिड़ा था। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों का खुलासा करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी किए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल AK Movie Facts को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से चला जाए। तो चलिए दोस्तों अब हम ऐसे विस्तार में बात कर लेते हैं राम सेतु फिल्म के बारे में। दोस्तों बात करें इस फिल्म के रिलीज डेट के बारे में तो इस फिल्म को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया। वहीं पे दोस्तों फिल्म के रनिंग टाइम के बारे में हम बात करें तो इस फिल्म का टाइमिंग जो है 143 मिनट की रखी गई थी। वहीं दोस्तों फिल्म की बजट के ऊपर बात की जाए तो इस पूरी फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च हुआ था। और इसी के साथ बात करें फिल्म की बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट के बारे में तो दोस्तों इस मूवीज़ ने ओवरऑल बानवे करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इस मूवीज़ ने तकरीबन 20 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान किया। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस के ऊपर। और वहीं दोस्तों फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म को प्राइम वीडियो में रखा गया है। वहीं पे दोस्तों केबब गोड फिल्म द्वारा फिल्म को बनाया गया। साथ ही साथ दोस्तों लाइका प्रोडक्शन और फिर जो है एम्बेडेसिया एंटरटेनमेंट और फिर महावीर जैन फिल्म द्वारा इस मूवीज़ को बनाया गया। वहीं दोस्तों फिल्म के अधिकार भी आपको जी स्टूडियो पर देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फिल्म आपको प्राइम वीडियो में और जी स्टूडियो पर भी देखने को ये मूवी मिल जाती है। फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर akshay kumar, Jacqueline Fernandez, उनके अलावा नुसरत भरूचा और फिर जो है सत्यदेव ने फिल्म में अभिनय किया। बात करें फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो अभिषेक शर्मा जी ने फिल्म को डायरेक्ट किया है। वहीं दोस्तों कहानी लेखक के बारे में हम बात करें तो अभिषेक शर्मा जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया। उनके साथ ही अभिषेक शर्मा और फिर जो है चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया है, जो कि दोस्तों कहानी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी रिलीज होने के बाद।
वहीं दोस्तों फिल्म की घोषणा के ऊपर बात करें तो इस फिल्म की घोषणा नवंबर के महीने 2020 में फिल्म के बारे में बताया गया था। वही दोस्तों जिसकी प्रमुख फोटोग्राफी 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई थी। साथ ही कोविड 19 महामारी के बीच उत्पादन को असफलताओं और फिर जो है देरी का सामना करना पड़ा। इसकी वजह से फिल्मांकन अक्टूबर 2021 में फिर से शुरू हुआ और जनवरी 2022 में ऊटी, गुजरात, दमन और दीव, मालदीव और फिर मुंबई के पास इस फिल्म को शूट किया गया। इसी के साथ दोस्तों राम सेतु को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान नाटकीय रूप से फिल्म को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पे तिरानवे करोड़ की कमाई की, लेकिन ये फिल्म अपने 110 करोड़ के बजट की भरपाई करने में इस मूवीज ने विफलता दिखाई है। वहीं दोस्तों फिल्म के ढलान के ऊपर बात करें, फिल्म की उत्पादन प्रोडक्शन के ऊपर बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के लिए सबसे पहले द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की तरफ से दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के निर्देशक अभिषेक शर्मा जी 2007 से एक प्लॉट एक प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे थे। जब दोस्तों उन्हें राम सेतु से जुड़े एक अदालती मामले के बारे में पता चला, तब जाकर ये फिल्म akshay kumar की मां अरुणा भाटिया और फिर विक्रम मल्होत्रा द्वारा akshay kumar की केप अप गुड फिल्म द्वारा, उसी के साथ दोस्तों एम्बदेसिया एंटरटेनमेंट द्वारा लाइका प्रोडक्शंस और फिर जो है अमेजन प्राइम वीडियो की प्रोडक्शन कंपनियों के तहत सह निर्मित इस फिल्म को किया गया है, जो कि दोस्तों ये भारत में अमेजन का पहला बॉलीवुड प्रोडक्शन है बताया गया। वहीं अरुणा भाटिया का सितंबर 2021 में निधन हो गया था। इसकी वजह से चंद्र प्रकाश द्विवेदी को रचनात्मक निर्माता के रूप में साइन किया गया था। akshay kumar ने फिल्म को अतीत, वर्तमान और फिर जो है भविष्य की पीढ़ियों के बीच एक पुल के रूप में वर्णित किया, जो कि अम्बुदतिया एंटरटेनमेंट के सीईओ सह निर्माता विक्रम मल्होत्रा ने फिल्म को तथ्यों, विज्ञान और ऐतिहासिक जो है विरासत पर बनी कहानी के बारे में बताया। जो कि आपको बता दें फिल्म टीम ने dating the era of Lord Ram 2004 और फिर जो पुस्तक के साथ साथ जो है फिल्म का पूरा तत्व और अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञों से परामर्श लिया था फिल्म को बनाने में। ये सब कुछ सेट होने के बाद मार्च 2021 की शुरुआत में मीडिया रिपोर्ट ने पुष्टि किया था कि जैकलिन फर्नांडिस और नुसरत भरूचा को akshay kumar के साथ इस फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया है। जून के महीने 2021 में सत्यदेव कंचना ने खुलासा किया था कि ये हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म का हिस्सा होने के लिए तैयार है, जो कि फिल्म की आधिकारिक घोषणा 14 नवंबर 2020 को दिवाली के मौके पर की गई थी और सितंबर 2020 की पिछली रिपोर्ट में सुझाव दिया गया था कि फिल्म की शूटिंग अयोध्या और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों के औसत बुद्ध नागर जिले में किया जाएगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म के लिए प्रस्तावित फिल्म सिटी में होगी बताया गया, जो कि 18 मार्च 2021 को अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर में टीम द्वारा पूजा समारोह के बाद मुहूर्त शॉट आयोजित किया गया था, लेकिन दोस्तों वहां पर लोगों की एक बड़ी जो है अनियंत्रित भीड़ के कारण मुख्य अभिनेताओं द्वारा अयोध्या में राम की पैड़ी घाट की एक योजनाबद्ध यात्रा रद्द कर दी गई थी। चलिए दोस्तों अब हम ऐसे विस्तार में बात कर लेते हैं राम सेतु फिल्म के बारे में। दोस्तों बात करें इस फिल्म के रिलीज डेट के बारे में तो इस फिल्म को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को हिंदी भाषा में रिलीज किया गया। वहीं पे दोस्तों फिल्म के रनिंग टाइम के बारे में हम बात करें तो इस फिल्म का टाइमिंग जो है 143 मिनट की रखी गई थी। वहीं दोस्तों फिल्म की बजट के ऊपर बात की जाए तो इस पूरी फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च हुआ था। और इसी के साथ बात करें फिल्म की बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट के बारे में तो दोस्तों इस मूवीज़ ने ओवरऑल बानवे करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इस मूवीज़ ने तकरीबन 20 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान किया। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस के ऊपर। और वहीं दोस्तों फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म को प्राइम वीडियो में रखा गया है। वहीं पे दोस्तों केबब गुड फिल्म द्वारा फिल्म को बनाया गया। साथ ही साथ दोस्तों लाइका प्रोडक्शन और फिर जो है एम्बेडेसिया एंटरटेनमेंट और फिर महावीर जैन फिल्म द्वारा इस मूवीज़ को बनाया गया। वहीं दोस्तों फिल्म के अधिकार भी आपको जी स्टूडियो पर देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फिल्म आपको प्राइम वीडियो में और जी स्टूडियो पर भी देखने को ये मूवी मिल जाती है। फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर akshay kumar, Jacqueline Fernandez, उनके अलावा नुसरत भरूचा और फिर जो है सत्यदेव ने फिल्म में अभिनय किया। बात करें फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो अभिषेक शर्मा जी ने फिल्म को डायरेक्ट किया है। वहीं दोस्तों कहानी लेखक के बारे में हम बात करें तो अभिषेक शर्मा जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया। उनके साथ ही अभिषेक शर्मा और फिर जो है चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी द्वारा इस फिल्म की कहानी को लिखा गया है, जो कि दोस्तों कहानी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी रिलीज होने के बाद। वहीं दोस्तों फिल्म की घोषणा के ऊपर बात करें तो इस फिल्म की घोषणा नवंबर के महीने 2020 में फिल्म के बारे में बताया गया था। वहीं दोस्तों जिसकी प्रमुख फोटोग्राफी 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई थी। साथ ही कोविड 19 महामारी के बीच उत्पादन को असफलताओं और फिर जो है देरी का सामना करना पड़ा। इसकी वजह से फिल्मांकन अक्टूबर 2021 में फिर से शुरू हुआ और जनवरी 2022 में ऊटी, गुजरात, दमन और दीव, मालदीव और फिर मुंबई के पास इस फिल्म को शूट किया गया। इसी के साथ दोस्तों राम सेतु को सीधे 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान नाटकीय रूप से फिल्म को रिलीज किया गया था और इससे आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पे तिरानवे करोड़ की कमाई की, लेकिन ये फिल्म अपने 110 करोड़ के बजट की भरपाई करने में इस मूवीज ने विफलता दिखाई है। वहीं दोस्तों फिल्म के ढलान के ऊपर बात करें, फिल्म के उत्पादन प्रोडक्शन के ऊपर बात करें तो दोस्तों इस फिल्म के लिए सबसे पहले द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की तरफ से दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के निर्देशक अभिषेक शर्मा जी 2007 से एक प्लॉट एक प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे थे, जब दोस्तों उन्हें राम सेतु से जुड़े एक अदालती मामले के बारे में पता चला, तब जाकर ये फिल्म akshay kumar की मां अरुणा भाटिया और फिर विक्रम मल्होत्रा द्वारा akshay kumar की केप अप गुड फिल्म द्वारा, उसी के साथ दोस्तों एम्बदेसिया एंटरटेनमेंट द्वारा लाइका प्रोडक्शंस और फिर जो है अमेजन प्राइम वीडियो की प्रोडक्शन कंपनियों के तहत सह निर्मित इस फिल्म को किया गया है, जो कि दोस्तों ये भारत में अमेजन का पहला बॉलीवुड प्रोडक्शन है बताया गया। वहीं अरुणा भाटिया का सितंबर 2021 में निधन हो गया था, इसकी वजह से चंद्र प्रकाश द्विवेदी को रचनात्मक निर्माता के रूप में साइन किया गया था। akshay kumar ने फिल्म को अतीत, वर्तमान और फिर जो है भविष्य की पीढ़ियों के बीच एक पुल के रूप में वर्णित किया, जो कि अम्बुदतिया एंटरटेनमेंट के सीईओ सह निर्माता विक्रम मल्होत्रा ने फिल्म को तथ्यों, विज्ञान और ऐतिहासिक जो है विरासत पर बनी कहानी के बारे में बताया। जो कि आपको बता दें फिल्म टीम ने dating the era of Lord Ram 2004 और फिर जो पुस्तक के साथ साथ जो है फिल्म का पूरा तत्व और अन्य क्षेत्रों के विशेषज्ञों से परामर्श लिया था फिल्म को बनाने में। ये सब कुछ सेट होने के बाद मार्च 2021 की शुरुआत में मीडिया रिपोर्ट ने पुष्टि किया था कि जैकलिन फर्नांडिस और नुसरत भरूचा को akshay kumar के साथ इस फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया है। जून के महीने 2021 में सत्यदेव कंचना ने खुलासा किया था कि ये हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म का हिस्सा होने के लिए तैयार है, जो कि फिल्म की आधिकारिक घोषणा 14 नवंबर 2020 को दिवाली के मौके पर की गई थी और सितंबर 2020 की पिछली रिपोर्ट में सुझाव दिया गया था कि फिल्म की शूटिंग अयोध्या और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों के औसत बुद्ध नागर जिले में किया जाएगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म के लिए प्रस्तावित फिल्म सिटी में होगी बताया गया, जो कि 18 मार्च 2021 को अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर में टीम द्वारा पूजा समारोह के बाद मुहूर्त शॉट आयोजित किया गया था। लेकिन दोस्तों वहां पर लोगों की एक बड़ी जो है अनियंत्रित भीड़ के कारण मुख्य अभिनेताओं द्वारा अयोध्या में राम की पैड़ी घाट की एक योजनाबद्ध यात्रा रद्द कर दी गई थी। उसी वक्त दोस्तों कोविड नाइन्टीन का भी चर्चा चल रहा था। प्रिंसिपल फोटोग्राफी के वक्त 30 मार्च 2021 को मुंबई में शुरू हुई, जो कि मध्य द्वीप पर एक विशाल सेट का निर्माण किया जा चुका था, जहां पे शूटिंग 5 अप्रैल को शुरू होने वाली थी। हालांकि दोस्तों 4 अप्रैल को कोविड नाइन्टीन के लिए सकारात्मक परीक्षण किया गया था और दोस्तों एक दिन बाद 5 अप्रैल को फिल्मांकन दल के 45 सदस्यों ने सकारात्मक परीक्षण किया, जिसके कारण फिल्मांकन अनिश्चित काल के लिए रोक दिया गया, जिसकी वजह से सह निर्माता मल्होत्रा ने रिपोर्टों का खंडन किया। वहीं पे रिपोर्टरों का दावा किया गया था कि वो बिल्कुल गलत है इस चीज़ में और तथ्यों को पूरी तरह से गलत तरीकों से पेश किया गया है।
और कहा गया था कि एक, वहीं पे कहा गया था कि एक ऑफ लोकेशंस पर जो है परीक्षण स्थल पर सकारात्मक परीक्षण करने वाले 25 लोगों को हटा दिया गया था, जो कि लोग फिल्मांकन दल का हिस्सा बनने के योग्य थे। इसी के साथ दोस्तों उसी समय जो है महाराष्ट्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर के प्रसार को रोकने के लिए तालाबंदी लगा दी थी और इसके साथ ही कई करोड़ सदस्यों के सकारात्मक जो है परीक्षण के कारण फिल्म निर्माताओं को मुंबई शेड्यूल रद्द करना पड़ा था और मालदीव पर सेट को ध्वस्त भी कर दिया गया था। इसके बाद ही akshay kumar अपनी अन्य फिल्मों पर काम करने चले गए, जिनमें बता दें रक्षाबंधन फिल्म शामिल, शामिल थी, कठपुतली फिल्म शामिल थी, जिसका लंदन में दो महीनों का लंबा शेड्यूल रखा गया था, जो कि राम सेतु की शूटिंग पर लौटने से पहले अक्टूबर में इन दोनों फिल्मों को इन्होंने निपटा दिया था, शूटिंग करके ख़त्म कर दिया था। उसके बाद विस-, विस्तार से काम करने के लिए राम सेतु फिल्म के ऊपर वापस चले आए, जो कि दोस्तों पहले की रिपोर्ट में संकेत दिया गया था कि फिल्मांकन सितंबर 2021 में फिर से शुरू होगा। हालांकि ये केवल अक्टूबर 2021 के मध्य में ऊटी में एक शेड्यूल के साथ शुरू हुआ। प्रमुख पानी के नीचे के एक्शन से दृश्य, साथ ही साथ समुद्री शूटिंग और चर्मोदकर्ष की शूटिंग जो है श्रीलंका में की जानी थी, जो कि श्रीलंका में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ये संभव नहीं था, जिससे फिल्मांकन टीम के लिए यहाँ पे संगरोध प्रतिबंधों के तहत यात्रा करना मुश्किल हो गया, जो कि फिल्म निर्माताओं ने केरल और गुजरात में यहाँ पे वैकल्पिक स्थान की तलाश की। केरल में कोविड के बढ़ते मामलों के कारण इसका चयन नहीं किया गया वहाँ पर, और अंत में शूटिंग के लिए दमन और दीव को चुना गया था, जो कि कुछ दृश्य मुंबई में भी फिल्माए गए और दृश्य पूरे किए गए वहीं पर। 5 दिसंबर तक जो है दीव में शूटिंग पूरी हो चुकी थी, जो 31 जनवरी 2022 को कुमार ने शूटिंग पूरी की और वहीं पे पानी के नीचे के दृश्यों के लिए एक वास्तविक जो है यहाँ पे 100 शूट का उपयोग करने की योजना बनाई गई थी। हालांकि इसे पहनने और इसमें जो है शूटिंग करने की चुनौतियों के कारण टीम ने एक प्रतिकृत का विकल्प चुना और आपको बता दें 150 करोड़ से लेकर यूएस में कन्वर्ट करते हैं तो 19 मिलियन की लागत से बनाई गई थी। वहीं फिल्म का बजट 85 करोड़ बताया गया था पहले। अब इन सब चीज़ों के बाद अप्रैल 2022 के एंडिंग में फिल्म निर्माता ने akshay kumar के साथ उनके अलावा सत्यदेव और फिर जो है फर्नांडिस को दर्शाते हुए एक पोस्टर जारी किया, जो कि पोस्टर जो कि वायरल हो गया था। जल्दी सोशल मीडिया पर मीम्स के रूप में साइबर ट्रोलिंग का शिकार हो गया। वही क्योंकि दोस्तों akshay kumar एक जलती हुई जो है मशाल पकड़े हुए दिखाई दे रहे थे इस पोस्टर में, जबकि जैकलिन फर्नांडिस एक शक्तिशाली टॉर्च की रोशनी पकड़े हुए दिखाई दे रही थी।
इसी के साथ आपको बता दें, अक्टूबर में फिल्म निर्माता ने एक मोबाइल गेम जारी किया जिसमें फिल्म के मुख्य पात्र डॉक्टर आर्यन और फिर जो है कुलश्रेष्ठ चंद्रा इसमें शामिल हुए। दोस्तों जून 2022 में ऐसी रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें जो है दावा किया गया था कि राम सेतु नाटकीय रिलीज के बजाय जो है ओटीटी रिलीज होगी ये फिल्म। कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि ये akshay kumar की पिछली फिल्मों सम्राट पृथ्वीराज 2022 और फिर जो है बच्चन पांडे फिल्म 2022 के खराब जो है प्रदर्शन के कारण था। वहीं फिल्म निर्माताओं ने इन खबरों को अप्रामाणिक बताते हुए स्पष्ट किया था कि फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी और ये फिल्म 25 अक्टूबर 2022 को दिवाली उत्सव के दौरान रिलीज होगी, ये भी बताया गया था। अब दोस्तों फिल्म की कहानी के ऊपर बहुत सारी बातें भी छिड़ी हुई थी। बात करें फिल्म के रिस्पॉन्स के बारे में, रिव्यू रेटिंग के बारे में, तो राम सेतु फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षाएं देखने को मिली थी, क्योंकि दोस्तों समीक्षा एग्रीगेटर रोटन टमाटोज पर फिल्म को 10 समीक्षकों के आधार पर 20 की अनुमोद रेटिंग इस फिल्म को मिला हुआ है, जो कि द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को 5 में से सिर्फ 1.5 स्टार रेटिंग दी और लिखा है फिल्म के बारे में कि ये फिल्म एक पैदल यात्रियों का अनुभव कहा जा सकता है जो कि केवल अपना संदेश घर घर पहुंचाने में रुचि रखती है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से बताया गया है। इसी के साथ दोस्तों फर्स्ट पोस्ट की तरफ से अन्ना एम एम वेटिकैट ने इस फिल्म को रिव्यू किया। इन्होंने हिंदुत्व परियोजना के बारे में फिल्म के बारे में कहा, ये देखते हुए कि निर्देशक ने akshay kumar के चरित्र को एक गैर वानित्व नास्तिक से सोशल मीडिया जो है प्रचार में बदलने के लिए इस स्क्रिप्ट ने कोई भी विश्वसनीय प्रगति नहीं छोड़ी है और ये करके जो है तथ्य और कल्पना के बीच के अंतर को स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया। फिर उन्होंने कमज़ोर कहानी शौकिया और फिर स्पष्ट रूप से इच्छुक जो है बाहुबली की आलोचना की, जो कि फिल्म का दृश्य प्रभाव और कलाकारों के प्रदर्शन से देखने लायक है बताया। लेकिन सत्यदेव की प्रशंसा भी की, जहाँ पे वेटिकैट ने यह भी लिखा है कि ये जो है संभावित जो है विस्फोटक सामग्री से निपटने वाली फिल्म के लिए आश्चर्यजनक रूप से जो है सपाट बैठता है। इसी तरह नम्रता जोशी ने स्क्रीन इंटरनेशनल के लिए समीक्षा करते हुए लिखा, फिल्म के कथानक में कमी है, कल्पना और फिर जो है मौलिकता और फिर रोमांस के बिना एक्शन दृश्य दिखाया गया है। उन्होंने कहा कि फिल्म में हिंदू वर्चस्व को चित्रित किया गया है ज़्यादातर, बल्कि कहानी में छिपाया हुआ इन चीज़ों को और फिर जो है समांतर में हिंदू और फिर जो है पीड़ित है, इसको देखकर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि राम सेतु दक्षिणपंथी बॉलीवुड में एक और जो है प्रचार फिल्म है। इसमें akshay kumar जो है फिल्म के अंदर ध्वजवाहक के रूप में काम करते हुए दिखाई दिए हैं और फिल्म जो है अप्रभावी रही है, ये रिपोर्ट में इनके अपने रिस्पॉन्स में बताया गया है।
इस रिव्यू के बाद फर्स्ट पोस्ट में सुभाष के झा ने इस फिल्म के बारे में लिखा है कि ये फिल्म हिंदुत्व विचारधारा पर आधारित है और बाद में जो है खुद को यहाँ पे पौराणिक कथाओं में ढाल लेती है। उन्होंने कहा कि ये फिल्म हिंदुत्व समर्थक किसी भी फिल्म का जो है मजाक उड़ाने और उसे कमज़ोर करने के कमज़ोर करने के यहाँ पे वामपंथियों के बड़े जो है प्रयासों का हिस्सा है। और उन्होंने कहा कि फिल्म को सत्ता समर्थक जो है प्रचार के रूप में समझाना निराधार है। उन्होंने सत्यदेव को छोड़कर बाकी सभी कलाकारों का प्रदर्शन निराश उनको लगा। उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म इंडिया जोन्स जैसे जो है साहसिक कार्य के बजाय जो है यहाँ पे आस्था बनाम अंधविश्वास की बहस पर ध्यान देने के लिए केंद्रित करने के लिए रखी गई थी। अब इस तरह यहाँ पे एनडीटीवी के तरफ से दोस्तों समीक्षा करते हुए सेबल चटर्जी ने इस फिल्म को फाइव में से 1.5 स्टार रेटिंग दी और इन्होंने अपने रेटिंग के बारे में क्या लिखा है चलिए बात करते हैं। इन्होंने लिखा है कि फिल्म भारतीय इतिहास के बारे में ऐसे सिद्धांत प्रस्तुत करती है जो ऐतिहासिक और फिर जो है पौराणिक कथाओं में और कल्पना के बीच की जो है रेखाओं को धुंधला करते हुए वैज्ञानिक और फिर जो है विद्वानों के अध्ययन से सहमत नहीं है। उन्होंने लिखा है कि फिल्म खराब ढंग से लिखी गई है, जो कि घटिया तरीके से इस फिल्म को बनाया गया है और ख़राब अभिनय भी इस मूवीज़ में किया गया है, जो कि आपको बता दें आदिम दृश्य प्रभाव के साथ एक अनभिज्ञ दल को प्रस्तुत किया गया है और अंत तक राम के अविश्वासों को दंडित करने के लिए एक संदेश प्रस्तुत करती है ये फिल्म। इसी तरह बता दें दी प्रिंट के लिए समीक्षा करते हुए टीना दास ने इस फिल्म को फाइव में से 2.5 स्टार रेटिंग इन्होंने इस मूवीज़ को दिया है। और दोस्तों इन्होंने लिखा है कि फिल्म दर्शकों को ये समझाने की कोशिश करती है कि हिंदू धर्म और सामान्य रूप से धर्म उन्हें मुक्ति दिला सकती है। उन्होंने इंडिया जोन्स की तरफ से और फिर नेशनल जो है ट्रेंजर के नायकों की नकल करने की पूरी कोशिश के बावजूद akshay kumar के प्रदर्शन को असंबद्ध बताया गया। उन्होंने लिखा है कि फिल्म में ऐतिहासिक और मिथन के साथ साथ जो हिंदुत्व विचारधाराओं को भी शामिल किया गया है। और इसी तरह दृश्य प्रभाव और सीजीआई एनिमेशन को दोषपूर्ण बताया गया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई इन बारीकियों को नज़रअंदाज करने में कामयाब हो जाए तो फिल्म रोमांचकारी होगी, जो कि स्क्रॉल इन में नंदिनी रामनाथ ने राम सेतु की आलोचना करते हुए इसे दृश्य प्रभाव के साथ जो है व्हाट्सअप फॉरवर्ड बताया। उन्होंने लिखा है कि उस कथा में तर्क या फिर जो है बुनियादी सामान्य ज्ञान के लिए कोई भी गुंजाइश नहीं है, जो इस बात पर जोर देती है कि धार्मिक विश्वास को यहीं पे धर्मनिरपेक्ष ज्ञान से ऊपर खा जाना चाहिए। उन्होंने कथानक और कलाकारों के प्रदर्शन में भी कमी पाई और फिर बताया है द हिंदू के तरफ से अनुज कुमार ने कि ये कहते हुए फिल्म की आलोचना की कि ये एक जो है सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार के सांस्कृतिक और फिर घोषणा पत्र के समान लगता है इस मूवीज़ की कहानी।
उन्होंने फिल्म की तुलना करते हुए विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित की गई द कश्मीर फाइल फिल्म 2022 से की, जहां दोनों फिल्मों में हिंदू समाज के भीतर उदार और फिर धर्मनिरपेक्ष मूल्यों को एक खतरे के रूप में दर्शाया गया है, जिससे दोस्तों निपटने की ज़रूरत है। दोनों फिल्में बहुसंख्याओं के उत्पीड़न के दृष्टिकोण को और दृष्टिकोण से लिखी गई थी और हिंदुओं को यहाँ पे उपदेश भी दिया गया है फिल्म के माध्यम से। इसी तरह दोस्तों अभिमन्यु माथुर जी ने हिंदुस्तान टाइम्स के लिए समीक्षा करते हुए पाया कि फिल्म मज़ेदार और रोमांचक है। उन्होंने इस फिल्म की कहानी को रोमांचकारी बताया है। उन्होंने लिखा है कि पानी के अंदर का फिल्मांकन बीबीसी की तरफ से प्रकृति और फिर जो है चित्र की तरफ से द ब्लू प्लेनेट की याद दिलाती है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि पूरी कास्ट का उद्देश्य कथानक में शामिल हुआ दिखाई देता है। शामिल हुआ और फिर जो है शामिल हुए बिना केवल जो है akshay kumar के चरित्र का साथ देना पर यहाँ पे प्रतीत होता है कि हालांकि उन्होंने परवेश कारण और फिर जो है सत्यदेव की प्रशंसा की, जो कि उन्होंने ये भी कहा कि फिल्म ने akshay kumar को उनकी हालिया फिल्मों की तुलना में अलग प्रदर्शन करने का मौका दिया है इस फिल्म में। इसी तरह जिसने मोशन पिक्चर्स के रूप में छिपी हुई सार्वजनिक सेवा घोषणाओं के रूप में आलोचना की थी, उन्होंने इस वर्ष की हिंदी फिल्मों में बैकग्राउंड स्कोर को सर्वश्रेष्ठ पाया, लेकिन दृश्य प्रभाव और फिर कंप्यूटर जो है ग्राफिक्स को संदिग्ध पाया। उनका मानना था कि जब कोई जो है मेलोड्रामा को नज़रअंदाज करने में कामयाब होता है तो फिल्म मज़ेदार हो जाएगी। इंडिया टुडे के नया रीता मुखर्जी ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु बेहद कमज़ोर लगता है देखने में, साथ ही साथ इसमें बहुत कम या फिर कोई जो है सिनेमाई अपील नहीं की गई है। अंत में ये ना तो मज़ेदार है और न ही गंभीर है। जो कि जूम की तरफ से संजीता झुंझुनवाला ने फिल्म को थ्री स्टार रेटिंग देते हुए कहा, फिल्म एक ऐसे आधार पर आधारित है जो कि दिलचस्प है, लेकिन बीच-बीच में एक खिंचाव जैसा महसूस होता है और साथ ही बहुत महत्वाकांक्षी भी लगता है। बॉलीवुड की तरफ से हंगामा की तरफ से लिखते हुए फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया गया और इसके दिलचस्प होने और फिर जो है क्लाइमेक्स को अच्छी तरह से जो है निष्पादित करने की प्रशंसा की, लेकिन कथानक और वीएफएक्स की आलोचना भी किया गया है फिल्म के अंदर। और दोस्तों फिल्म फेयर के देवेश शर्मा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, फिल्म akshay kumar के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आई। उन्होंने एक गीकी जो है एक आदमी को एकेडमिक बनने की पूरी कोशिश की है और अपनी जो है भूमिका को बहुत कम निभाया है। द क्वीन की तरफ से जो है प्रत्यक्ष मिश्रा ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दी और लिखा है, राम सेतु मुख्य रूप से स्क्रिप्ट और उसके उपचार की जो है फिल्म के अंदर घटियाता के कारण जो है निराश किया गया है। पिंक विला के हिमेश मांकड़ ने फिल्म को फाइव में से टू पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग दिया है और लिखा है, राम सेतु एक बुरी फिल्म नहीं है, लेकिन ये अच्छी भी नहीं है। ये कहीं ना कहीं बीच की फिल्म है जो कि विषय के कुछ लोग होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि फिल्म के निर्देशक ने प्राकृतिक जो है शक्तियों के विरोध में विरोध को भी एक जो है यहाँ पे एकीकृत करके अपनी जो है दृष्टि को व्यापक बना दिया था और केवल जो है मानवीय जो है बुराइयों तक ही सीमित रखा गया। टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से रेणुका व्यवहार ने फिल्म को फाइव में से टू स्टार रेटिंग इन्होंने भी दिया और लिखा है, कुछ अच्छे पीछा करने वाले दृश्यों को छोड़कर राम सेतु फिल्म में कोई भी जो है चिंगारी नहीं है और ये बहुत अधिक उपदेशात्मक है, जो कि न्यूज़ 18 की तरफ से जो है निषाद थाइवल लिप ने फिल्म को फाइव में से जीरो पॉइंट फाइव स्टार दी और लिखा है कि फिल्म की आलोचना करते हुए लिखा गया है कि फिल्म की कथानक रेखा वीएफएक्स और कहानी कहने की क्षमता को जरूर दिखाता है। दोस्तों दर्शकों के बीच में दर्शकों के बीच जो है मौखिक प्रचार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका और दर्शकों की संख्या कम हो गई इस तरह, और इस प्रकार बॉक्स ऑफिस संग्रह कम हो गया फिल्म का, जो कि भारतीय भारतीय राजनेता जो है सुब्रमण्यम स्वामी ने अगस्त 2022 में कहा था कि उन्होंने सत्या सभरवाल सत्य सभरवाल पर एज यहाँ पे एडवोकेट के माध्यम से सिनेमा अभिनेता akshay kumar पर जो है यहाँ पे भाटिया और उनके एट अन्य लोगों को राम सेतु गाथा को विकृत करने के लिए कानूनी नोटिस भी जारी किया था। इस तरह से मध्य प्रदेश के गृह मंत्री जो है नरोत्तम मिश्रा जी ने फिल्म की प्रशंसा करते हुए कहा कि ये फिल्म राम सेतु पुल के बारे में सच्चाई बताएगी और कहा कि ये मानव निर्मित है और रामायण काल के दौरान जो है बनाया गया था। इसी तरह दोस्तों दिवाली के आसपास जो है छुट्टियों पे और फिर जो है मौसम में रिलीज होने का कोई भी कारण व्यापार विश्लेषकों की बॉक्स ऑफिस पर अच्छी जो है शुरुआत की उम्मीद के साथ जो है राम सेतु फिर जो है सिनेमाघरों में रिलीज हुई। वहीं इस फिल्म ने अजय देवगन के साथ अभिनीत की गई thank you thank God movie के साथ जो है पार्टी सफर की, जो कि उस दिन रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस संग्रह में वो जो हिस्सेदारी हासिल करने में असफल सफल रही फिल्म ने। और अपने पहले प्रदर्शन के दौरान जो है फिल्म जो दिवाली के दिन और फिर जो है दिवाली के बाद रिलीज हुई थी, वहीं पे त्यौहारिक जो है सीजन की छुट्टियों का फ़ायदा इस मूवीज़ ने बहुत ही ज़्यादा उठाया था। हालांकि संग्रह जो है विश्लेषकों की उम्मीदों से कम रहा। फिल्म ने अपने जो है पहले दिन घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 15 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन किया। दूसरे दिन फिर 11 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन इस फिल्म ने किया। तो कहीं ना कहीं फिल्म का बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट भी ज़्यादा खास नहीं रहा और ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई है 2022 में। दोस्तों इस फिल्म की कथानक भी बहुत ही लंबी है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लंबी कहानी भी अब दर्शकों को बहुत ज़्यादा बोरिंग करने लग गया है। इस तरह की फिल्मों में ज़्यादा लंबी कहानी को लोग अब ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं।
इस फिल्म को सीधे 2022 में 25 अक्टूबर 2022 को रिलीज़ किया गया था। रिलीज होने पर फिल्म को अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिला। वहीं दोस्तों फिल्म को बनाने में 110 करोड़ रुपया खर्च किया गया था और इस मूवीज ने सिर्फ बानवे करोड़ रुपए से अधिक ही कलेक्शन नहीं किया और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म डिजास्टर रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में मिल गया होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। तो मैं मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए till and see you soon.